नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। फ्री वीडियो के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन को जरूर ऑन कर लेना। हमारा फ्री वाला टेलीग्राम ये वाला ग्रुप जरूर से जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए।
हाय फ्रेंड, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। और आज के इस वीडियो लेक्चर में हम करेंगे आपका यूपी PCS PRE का full mock test करेंगे, जो कि है आपका नंबर 14, ये आपका बाइलिंगुअल होगा, यानी कि दोनों भाषाओं में। अगर आप civil services या फिर स्टेट civil services की प्रिपरेशन कर रहे हैं या फिर ईपीएफओ की प्रिपरेशन कर रहे हैं और आपको वर्ल्ड क्लास सिलेक्शन वाला मटेरियल चाहिए तो कॉल कीजिए हमारे इन नंबर्स पे। और एक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आपके लिए, जो हमारा फ्री टेलीग्राम ग्रुप है at the rate study for civil services, इसे भी आप जरूर से जरूर ज्वाइन कीजिए, क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत सारा फ्री मटेरियल और बहुत सारी इंपॉर्टेंट अपडेट्स मिलती रहती है। चलिए आज का हम टेस्ट स्टार्ट करते हैं। चलिए पहले क्वेश्चन देखते हैं हम। यहाँ पे आपको एसर्शन और रीजनिंग या कथन है कि मेहरगढ़ से प्राप्त कब्र में एक मृतक के साथ एक बकरी को दफनाया गया था। फ्रेंड्स ये आपका सही है। दूसरा रीजन देख लेते हैं। मेहरगढ़ और महागढ़ ये जो आपके नवपाषाणकालीन पुरास्थल से ऐसी कब्रें प्राप्त हुई हैं। हड़प्पा सभ्यता के लोगों का यह मानना था कि मृत्यु के बाद भी जीवन होता है, इसलिए मृतक के साथ कुछ ना कुछ खाने के लिए रख दिया जाता है। बिल्कुल ठीक है, कुछ ना कुछ खाने के लिए रखते थे, लेकिन ये आपकी जो ऐसी कब्रें हैं वो महागढ़ से प्राप्त नहीं हुई, क्योंकि महागढ़ में सिर्फ आपके कुछ हड्डियां हमें मिली हैं महागढ़ में, और राइस कल्टीवेशन के साक्ष्य भी हमें महागढ़ से मिले हैं। तो आपका जो कारण है वो आपका गलत हो जाएगा और आपका कथन सही हो जाएगा। तो इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका सी, क्योंकि ए सही है और आर गलत है। चलिए सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं। इसमें से आपको सही विकल्प चुनना है। भीमबेटका, हुगसी और कुरनूल की गुफाओं से मनुष्य के आखेटक तथा खाद्य संग्राहक होने के प्रमाण प्राप्त हुए। बिल्कुल ठीक है फ्रेंड्स, हुगसी की गुफा से राख के अवशेष प्राप्त हुए हैं, ये गलत है। जो राख के आपके अवशेष प्राप्त हुए हैं वो आपको कुरनूल की गुफा से प्राप्त हुए हैं। कहां से? कुरनूल की गुफा से। सबसे पहले कुत्ते को पालतू जानवर बनाया गया था, कहां पे? कुरनूल की गुफा। बिल्कुल ठीक है, ये आपका सेकंड गलत हो जाएगा, हुगसी की जगह कुरनूल आएगा। थर्ड देखिए, सोन नदी के आसपास के क्षेत्र का प्राचीन काल में मगध कहा जाता था। बिल्कुल ठीक, मगध प्राचीन काल का पहला बड़ा राज्य था, ये बिल्कुल सही हो जाएगा। इसका ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा आपका ए, फर्स्ट एंड थर्ड। देखिए थर्ड क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। यहाँ पे कथन में कहा है कि ताम्र पाषाणकालीन समाज के लोगों के बीच सामाजिक असमानता देखी जाती थी। बिल्कुल ठीक है, सोशल इनइक्वालिटीज होती थी वहां पे। आर देखिए, ताम्र पाषाणकालीन समाज में लोगों पर शासन करने वाले प्रधान गोल घरों में नहीं रहते थे फ्रेंड्स, ये आयतकार घरों में रहते थे प्रधान, और जो आपके आम लोग थे वो आपके गोल घरों में रहते थे, यानी कि गोल झोपड़ियों में रहते थे। तो कारण गलत हो जाएगा। तो इसका जो आपका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका बी, क्योंकि यहाँ पे ए सही है और आर गलत है। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर देख लेते हैं। यहाँ पे भी आपको सही विकल्प चुनना है। उत्तर प्रदेश में स्थित महादहा से हड्डियों से बनी कलाकृति प्राप्त हुई है। बिल्कुल ठीक है, महादहा से तीर और हड्डियों से बने गहने प्राप्त हुए हैं। फर्स्ट आपका बिल्कुल सही है। सेकंड देखिए, मध्य पाषाण कालीन पाषाण कला स्थलों पर जानवरों के चित्रों को प्रमुखता दी गई है। बिल्कुल ठीक।
इन कला स्थलों में कई बार सांपों के चित्र को दर्शाया गया है। फ्रेंड्स, ये आपका सेकंड यहाँ पे इसलिए गलत होता है क्योंकि यहाँ पे जो एक कला चित्र है उसमें सांपों को नहीं दर्शाया गया है। चलिए थर्ड देखते हैं, गोदावरी घाटी में स्थित विशाल जोरावे जो आपकी कल्चर था, जोरावे संस्कृति स्थल जो कांसे की वस्तुएँ मिलने के कारण प्रसिद्ध हुई है। थर्ड बिल्कुल ठीक है, इसका आपका आंसर हो जाएगा ए वन एंड थ्री। चलिए क्वेश्चन नंबर फिफ्थ अब हम देखते हैं। यहाँ पे आपको हड़प्पा सभ्यता में आयात जो आपके मेटल्स होते हैं उनसे संबंधित सही विकल्पों का चुनना है कि ये देखिए सूची वन में आपके मेटल्स दिए हुए हैं कि ये मेटल्स जो ये आपके आयात हैं ये हम कौन से कौन से कहां कहां से आपका इंपोर्ट करते थे, कहां से इनको मंगवाते थे फ्रेंड्स। चलिए जो पहला तांबा है, तांबा आपका कहां से आता था? कॉपर, राजस्थान की खेतड़ी माइन से जो वहां से और बलूचिस्तान से। दूसरा आपका सोना है, सोना आपका अफगानिस्तान और दक्षिण भारत की जो कोलार माइंस है वहां से और ईरान से आता था। लेपिस लजुली आपका कहां से आता था? अफगानिस्तान से आता था। यहाँ पे एक बड़क शाह जगह है, नाम की एक जगह है जहां से अफगानिस्तान से लेपिस लजुली आता था। शीशा जो है वो आपका ईरान, अफगानिस्तान और राजस्थान से आता था, जिसको हम इंग्लिश में लेड बोलते हैं फ्रेंड्स। और जिसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो फ्रेंड्स वो हो जाएगा आपका D three two one four. चलिए फिर यहाँ पे देखिए आपको कुछ ये ऋग्वैदिक जो आपका पीरियड है, ऋग्वैदिक काल में प्रयोग किए जाने वाले प्रमुख शब्दों से संबंधित सही विकल्प का चुनना है। देखिए जो पहले आपका गौरी होता था, गौरी किसको बोलते थे हम? गौरी भैंस को बोलते थे। घृत जो होता था वो आपकी घी को या फिर मक्खन को बोलते थे। गोधन आपका हम बोलते थे वो अतिथियों को बोलते थे जिन्हें आप मांस खिलाया जाता था जिन्हें। फिर आपका गव्यूति, गव्यूति आपका दूरी का अंदाज लगाने के लिए यानी कि डिस्टेंस को मेजर करने के लिए कहा जाता था। तो इसको जो करेक्ट आंसर हो जाएगा ना फ्रेंड्स वो हो जाएगा आपका B one three four two. Question number six की बात करते हैं। यहाँ पे इन्होंने दिया हुआ है बौद्ध धर्म से संबंधित सही विकल्प का चयन करना है। पहला चैत्य, जहां पे सन्यासी आपके प्रार्थना कक्ष, जो सन्यासियों का प्रार्थना कक्ष होता था उसको हम चैत्य बोलते थे, बिल्कुल ठीक है। अपोस्था, पूर्णिमा और अमावस्या पर होने वाला समारोह, ये भी बिल्कुल ठीक है। श्रमण, ये गलत है। यहाँ पे भिक्षु सन्यासी को जो संघ होता था उसको श्रमण नहीं बोला जाता था, बल्कि जो आपका श्रमण है वो वह व्यक्ति जो वो क्या है, व्यक्ति को जानने का प्रयास करे उसको हम, उस व्यक्ति को हम श्रमण बोलते हैं। फिर देखिए चौथा, तीसरी बौद्ध सभा का आयोजन, आयोजन जो हुआ था वो आपका 250 ईस्वी पूर्व पाटलिपुत्र में हुआ था और इस सभा के अध्यक्ष आपके मोगलीपुत्र तिस्स थे, मोगलीपुत्र तिस्सा थे, बिल्कुल ठीक है। और ये अशोका ने आपका कराया था फ्रेंड्स। तो जो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका सी वन सेकंड और फोर्थ। चलिए क्वेश्चन नंबर एट देख लेते हैं। यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन से विकल्प सही है उनको बताना है। बिंदुसार ऐसा पहला शासक था जिसने अपनी प्रजा के साथ अपने अभिलेखों के माध्यम से सीधा संपर्क बनाया था। फ्रेंड्स यहाँ बिंदुसार गलत है, ऐसे शासक पहला कौन सा था? ऐसा शासक पहला आपका अशोका था, अशोका होना चाहिए यहाँ पे। सेकंड देखते हैं, यूनानी की, यूनानी लेखकों ने बिंदुसार के लिए अमितोचेट्स, शत्रुओं का संहारक, उसका ऐसा नाम से संबोधन किया था। किसको? बिंदुसार को उन्होंने क्या कहा था? शत्रुओं का संहारक यानी कि अमित्रोचेट्स कहा था। फिर उसके बाद सेल्यूकस ने मेगास्थनीज को मौर्य दरबार में राजदूत के रूप में भेजा था, बिल्कुल ठीक है। इसको आपका जो आपके चंद्रगुप्त मौर्य थे वहां मेगास्थनीज आए थे उनके दरबार में। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएंगे आपके वो हो जाएंगे सेकंड और थर्ड, ऑप्शन is B. चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की तरफ चलते हैं। यहाँ पे आपको दिया हुआ है कि गुप्त काल की महत्वपूर्ण रचनाओं से संबंधित सही विकल्प का आपका चयन करना है। देखिए पहला जो आपका स्वप्ना स्वप्न वसादतम है, ये बुक आपकी किसने लिखी है? ये लिखी है आपकी भाष ने। विक्रमोर्वशीयम ये एक आपका ड्रामा है, कालिदास ने लिखा है। काव्यदर्श आपका लिखा है दंडिन ने, और जो न्याय अवतार है वो लिखा है आपका सिद्ध सेन ने। जो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ए। चलिए क्वेश्चन नंबर आपका टेंथ हम देख लेते हैं। अब इसमें से आपको सही विकल्प का चूज करना है। बगदाद के खलीफा अल कादिर बिल्ला ने महमूद गजनबी को यमीन उद दौला तथा अमीन उल मिल्ला की उपाधि दी थी। बिल्कुल ठीक है। पुराणों का अध्ययन करने वाला प्रथम मुसलमान अल बरूनी था। बिल्कुल ठीक है। इन्होंने किताब उल हिंद की रचना की थी। यह भी आपकी बिल्कुल ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ देखिए अब आपका थर्ड है ऑप्शन है फिरदौसी महमूद गजनबी के दरबार का प्रसिद्ध कवि था। बिल्कुल ठीक, जिसे पूर्व के होमर की उपाधि दी गई है, यह भी आपका ठीक है। लेकिन फिरदौसी ने अरबी भाषा में तहकीक हिंद नहीं लिखी है। जो तहकीक हिंद आपकी पुस्तक है वो आपकी अल बरूनी ने लिखी है। किसमें, किसने लिखी है फ्रेंड्स? अल बरूनी ने। और जो आपका फिरदौसी है उन्होंने शाहनामा लिखी है। फिरदौसी ने शाहनामा, अल बरूनी ने तहकीक ए हिंद लिखी है। तो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपके फर्स्ट एंड सेकंड। तो option number C is correct. Question number eleventh को देखते हैं फ्रेंड्स। चलिए यहाँ पे देखिए कि गियासुद्दीन जो बलबन आपके ऐसे प्रथम दिल्ली के सुल्तान थे जिन्होंने राजस्व संबंधी सिद्धांतों की स्थापना की थी। बिल्कुल ठीक है। और वैसे आपका मुझे कमेंट करके बताइए वैसे आपका फर्स्ट सुल्तान कौन था दिल्ली का, ठीक है। फिर गियासुद्दीन बलबन के अनुसार राजा को धरती पर ईश्वर का प्रतिनिधि यानी कि नायब एक खुदाई माना गया था। बिल्कुल ठीक। उसने सिजदा जमीन पर लेटकर अभिवादन करने की प्रथा शुरू की थी। बिल्कुल ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा आपका बी, क्योंकि ए और आर यहाँ पे दोनों सही है, लेकिन आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखते हैं। यहाँ पे भी आपको सही विकल्प चूज करना है। इल्तुतमिश ने मलिक जानी को बिहार का सूबेदार नियुक्त किया था। बिल्कुल ठीक। इल्तुतमिश ने गढ़ मुक्तेश्वर की मस्जिद की, नहीं ये इल्तुतमिश ने नहीं किया था, यहाँ पे इल्तुतमिश की जगह होना चाहिए आपके गियासुद्दीन बलबन। गियासुद्दीन बलबन ने गढ़ मुक्तेश्वर की मस्जिद की दीवारों पर अपने शिलालेख में स्वयं को खलीफा का सहायक बताया था। फिर उसके बाद थर्ड देखिए, गियासुद्दीन बलबन ने भारत में प्रसिद्ध पारसी त्योहार नवरोज को प्रतिवर्ष मनाने की प्रथा शुरू की थी। बिल्कुल ठीक है। फर्स्ट और थर्ड इसके आपके सही हो जाते हैं। तो जो इसका आपका करेक्ट ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा आपका डी, फर्स्ट एंड थर्ड सही है और सेकंड गलत है। चलिए क्वेश्चन नंबर थर्टीन देखते हैं हम यहाँ पे। पहला है कथन है आपका, अलाउद्दीन खिलजी ने उपज का 50 परसेंट भूमि कर के रूप में निश्चित किया था, जिससे खराज कर के रूप में माना आ, में जाना गया था। बिल्कुल ठीक है। आर देखते हैं, अलाउद्दीन खिलजी ने सार्वजनिक वितरण प्रणाली की शुरुआत की थी। ये आपका बिल्कुल ठीक है फ्रेंड्स, की थी इन्होंने ही। इस प्रणाली के तहत अलाउद्दीन खिलजी ने दो नए कर लगाए थे, घरई तथा चरई कर। ये गलत हो जाएगा क्योंकि ये जो घरई और चरई कर थे इस प्रणाली के तहत नहीं लगाए गए थे। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ए आपका सही है, आर आपका गलत है। तो करेक्ट आंसर हो गया आपका सी। चलिए क्वेश्चन नंबर 14 देखते हैं। यहाँ पे कथन है कि मोहम्मद बिन तुगलक ने स्वर्ण सिक्के जारी किए थे जिससे इब्न बतूता द्वारा दिनार की संज्ञा दी गई थी। बिल्कुल ठीक। आर देखते हैं, मोहम्मद बिन तुगलक अपनी सैन्य शक्ति में अभिवृद्धि के लिए स्वर्ण सिक्कों को टोकन, स्वर्ण सिक्कों की टोकन मुद्रा जारी करना चाहता था। दोनों की दोनों बिल्कुल सही है। इसका आंसर है आपका ए, ए और आर तथा दोनों सही है तथा आर ए का सही स्पष्टीकरण है।
क्वेश्चन नंबर 15 देखते हैं फिर हमारे पास। यहाँ पे कथन है कि 1548 ईस्वी में सिकंदर लोदी ने आगरा नामक शहर की स्थापना की थी। ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि जो आगरा नामक शहर की स्थापना हुई थी वो आपकी 1504 में हुई थी। कब हुई थी? 1504 में। सिकंदर लोदी ने आगरा की अपनी राजधानी बनाया था। बिल्कुल ये आपका ठीक है, इन्होंने आगरा को राजधानी बनाया था, लेकिन यहाँ पे जो गलत है वो बस आपका पंद्रह की जगह पंद्रह आएगा। कारण देखते हैं, सिकंदर लोदी ने राज, राजस्थान के शासकों पर नियंत्रण के उद्देश्य से यमुना नदी के किनारे आगरा शहर बसाया था। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये आपका कारण जो है यहाँ पे आपका सही है, और जो आपका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका डी, क्योंकि यहाँ पे ए गलत है और आर सही है। चलिए क्वेश्चन नंबर 16 की तरफ चलते हैं। यहाँ पे भी आपको सही विकल्प का चूज करना है। गुरु तेग बहादुर ने सिखों को योद्धाओं के समुदाय के रूप में संगठित किया था। नहीं, ये किसने किया था? ये गुरु गोविंद सिंह ने किया था, और उन्होंने सोलह सौ निन्यानवे ईस्वी में इसे खालसा का नाम दिया था। किसने? गुरु गोविंद सिंह ने। पहला गलत हो गया। गुरु हर गोविंद सिंह ने अपना मुख्यालय करतारपुर में स्थानांतरित किया था। ये मीरी और पीरी दो चाकू रखने की धारणा के जनक माने जाते हैं। बिल्कुल ठीक है। गुरु अमरदास ने अपने आध्यात्मिक साम्राज्य को बाईस भागों में बांट दिया गया था, जिन्हें मंजिस कहा जाता है। ये दो सेकंड और थर्ड यहाँ पे बिल्कुल सही है और फर्स्ट आपका गलत हो गया है। तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा फ्रेंड्स आपका बी। चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं हम आपका। यहाँ पे मुगल शासन से संबंधित सही विकल्प आपको चूज करने हैं। जो आपको खाने सामा है वो आपका क्या होता है? खाने सामा शाही परिवार का प्रमुख होता है। उसके बाद आपका मीरमाल है, शासक की गुप्त मोहर को मीरमाल कहा जाता है। बिताकची है, बिताकची आपका किसको कहा जाता है? ये अभिलेखपाल को। फिर मीर अर्ज है, मीर अर्ज को कहा जाता है याचिकाओं का प्रभार उनके पास होता है, इन चार्ज ऑफ पिटिशंस होते हैं। तो जो इसका आपका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि 3142। चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 18 में हम देखते हैं। यहाँ पे 1566 में पुर्तगालियों ने दमन को अपने अधिकार में लिया था। ये गलत है, यहाँ पे डेट गलत दी हुई है। इसमें जो करेक्ट डेट होगी वो होगी 1559, यानी कि पंद्रह में पुर्तगालियों ने दमन को अपने अधिकार में लिया था। बाकी तीनों, बाकी सेकंड थर्ड फोर्थ आपके यहाँ पे सही है, बट एक थोड़ी सी करेक्शन कर लीजिए। ईस्ट इंडिया कंपनी में सोलह सौ ग्यारह में दक्षिण भारत में अपना पहला कारखाना मसूलीपट्टनम में स्थापित किया था। बाकी सेकंड थर्ड फोर्थ आपके सही है फ्रेंड्स। देखिए फर्स्ट तो आपका गलत है ही, और एक यहाँ पे भी फोर्थ में भी आपकी करेक्शन है, 1616 की जगह 1611 आएगा। बाकी सेकंड और थर्ड आपके बिल्कुल सही है। उन्नीसवें क्वेश्चन में आपको दो सूची दी हुई है जिनका आपका मैच करना है। तो पहली सूची में आपके कुछ नाम है और दूसरी सूची में अब क्या है आपका, उन्हें क्या कहा जाता है। ठीक है, जॉब चरनॉक की अगर हम बात करते हैं, जॉब चरनॉक कौन थे आपके? कलकत्ता का अंग्रेज संस्थापक इन्हें कहा जाता है। फिर हम फ्रांसिस डे की अगर बात करते हैं तो ये आपके मद्रास का प्रसिद्ध अंग्रेज संस्थापक थे। उसके बाद अगर हम बात करते हैं गेराल्ड अंगियर की, तो ये आपके मुंबई के वास्तविक अंग्रेज संस्थापक हैं। फिर फ्रैंको मार्टिन जो है हमारे पास, वो आपके पौंडीचेरी का प्रथम फ्रांसीसी गवर्नर थे। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ए। चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 22 20 देखते हैं। यहाँ पे आपका सही विकल्प चूज करना है। कुन्नूर मालाबार तटीय क्षेत्र केरल में स्थित एक तटीय नगर है, बिल्कुल ठीक, जहां वास्को डी गामा ने 1507 ईस्वी में फैक्ट्री खोली थी। ये गलत है, यहाँ पे 1507 की जगह आपका 1501 होना चाहिए। क्या होना चाहिए? 1501 होना चाहिए। चलिए सेकंड देखते हैं कि हरिहरपुर उड़ीसा में स्थित एक गांव है, यहाँ सोलह ईस्वी में अंग्रेजों ने अपनी फैक्ट्री स्थापित की थी। ये आपका बिल्कुल ठीक है। फिर थर्ड पे आइए, फिफ्टीन, अ, सेवनटीन फिफ्टी सिक्स ईस्वी में बेदरा का युद्ध लड़ा गया था, ये गलत है यहाँ पे, क्योंकि जो बेदरा का युद्ध लड़ा गया था वो आपका सत्रह सौ उनसठ ईस्वी में था, 1759 में। इस युद्ध में अंग्रेजों ने डच को हराया था, ये ठीक है। ठीक है, तो फर्स्ट और थर्ड यहाँ पे गलत हो गए। और फोर्थ देखिए, कोलकाता की स्थापना इन तीनों गांवों यानी कि सुतनाती, अ, कालीकता और आपका गोविंदपुर से मिलकर हुई थी। फ्रेंड्स ये आपका बिल्कुल सही है। इसका जो करेक्ट आपका ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका सेकंड एंड फोर्थ बी। चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे एक और आपका मैच ऑफ द फॉलोइंग है। ये देखिए डलहाउजी की जो आपकी डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स सिद्धांत था उससे संबंधित विकल्प को चूज करना है। देखिए सतारा को इस सिद्धांत के अंदर जो आपकी डॉक्ट्राइन ऑफ लैप्स है, सतारा को कब अपने अंग्रेजों ने अपने अंडर ले लिया, वो लिया आपका 1848 में सतारा, उदयपुर 1850 में, झांसी 1855 में और संबलपुर को अठारह सौ उनचास में। फ्रेंड्स याद रखना इंपॉर्टेंट है आपका। और इसका जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका डी टू वन फोर थ्री। चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 22 की बात करते हैं। यहाँ पे देखना कौन सा विकल्प सही नहीं है, नॉट करेक्ट पूछा हुआ है। पहला पहाड़िया विद्रोह सत्रह सौ अठहत्तर में हुआ था, राजमहल की पहाड़ियों में ब्रिटिश अतिक्रम, अतिक्रमण के विरुद्ध हुआ था, बिल्कुल ठीक है। चुहार विद्रोह सत्रह सौ छिहत्तर में चुहार जनजाति के द्वारा अंग्रेजों को, अंग्रेजों की शोषणपूर्ण आर्थिक नीतियों के विरुद्ध हुआ था, बिल्कुल ठीक। नेकदा आंदोलन ये आपका 1860 आएगा यहाँ पे 1870 की जगह क्या आएगा, सी आपका गलत है यहाँ पे 1860 आएगा 1870 की जगह, क्योंकि ये जो आपका आंदोलन हुआ था ये अठारह सौ अट्ठावन से लेकर अठारह सौ अड़सठ तक हुआ था, मध्य प्रदेश और राजस्थान अंग्रेजों और स्वर्ण हिंदुओं के विरुद्ध। बस्तर विद्रोह देखिए 1910 जगदलपुर नए सामंती एव, एवं वन अधिनियमों के विरुद्ध हुआ था, डी आपका बिल्कुल ठीक है। तो जो यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन होगा जो गलत है यहाँ पे वो क्या है आपका सी है। चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 23 देखते हैं। यहाँ पे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित सही विकल्प का हमें चयन करना है। याद रखिएगा अठारह सौ सत्तावन की क्रांति से संबंधित जो आपका 1920 में आपका क्या हुआ था, ये जलियांग विद्रोह हुआ था आपका कहां पे, मणिपुर में। जलियांग रोंग विद्रोह बोलते हैं इसको, जलियांग सॉन्ग विद्रोह बोलो, जलियांग सॉन्ग विद्रोह आपका मणिपुर में। 1900 फिर आपका 17 से 1919 में आपका कुकी विद्रोह हुआ था मणिपुर में। 1830 में आपका सिंह फोर्स विद्रोह हुआ था आपका असम में। 1828 से 1833 में आपका अहोम विद्रोह हुआ था असम में। तो इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका 2143। चलिए क्वेश्चन नंबर 24 की अगर हम बात करते हैं तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का आरंभिक स्वरूप सैनिक विद्रोही था, किंतु बाद में इसने राजनीतिक स्वरूप ग्रहण कर लिया था। ये कथन किसने कहा है फ्रेंड्स? ये कथन कहा है आपका शैलेंद्र नाथ सेन ने, एस एन सेन ने। आंसर हो जाएगा इसका डी। चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको दिया हुआ है कि पुस्तक और उनके लेखकों से संबंधित ये आपकी यहाँ पे पुस्तक दी हुई है, यहाँ पे आपके इनके लेखक दिए हुए हैं। इंडिया जो आपका डिवाइडेड था, ये पुस्तक किसने लिखी थी? ये पुस्तक आपकी राजेंद्र प्रसाद ने लिखी थी। फिर द फिलोसफी ऑफ बम लिखी थी आपकी भगवती चरण, आ, किसने? भगवती चरण वोहरा ने। और जो इकोनॉमिक हिस्ट्री ऑफ इंडिया है वो लिखी थी आपके रमेश चंद्र दत्त ने। गीता रहस्य आपका बाल गंगाधर तिलक ने लिखा था। ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे पूछा गया कि कौन सा विकल्प आपके सही है। बंगाल ब्रिटिश एसोसिएशन की स्थापना द्वारकानाथ टैगोर ने 1843 ईस्वी में की थी, बिल्कुल ठीक। इंडियन लीग की स्थापना शिशिर कुमार घोष ने की थी 1875 में, बिल्कुल ठीक है। नेशनल कॉन्फ्रेंस के पहले सम्मेलन की अध्यक्षता आनंद मोहन बोस ने अठारह सौ तिरासी में की थी। ये तीनों की तीनों यहाँ पे सही है, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए।
चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 27 की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ देखिए समाचार पत्र पहला मिरातुल अखबार किसने स्टार्ट किया था? राजा राम मोहन राय ने स्टार्ट किया था और पहली बार जो पब्लिश हुआ था वो कब हुआ था? 1822 में हुआ था और इसकी स्थापना 1821 ये कब स्टार्ट किया गया था? 1821 में नहीं, 1822 में स्टार्ट किया गया था। फिर जो आपका ये हिंदू पैट्रियट है ये अठारह में गिरीश चंद्र घोष द्वारा। युगांतर जो है फ्रेंड्स ये आपका देखो अठारह दिया हुआ है, ये गलत है आपका, अठारह में नहीं, ये युगांतर जो आपका स्टार्ट हुआ था उन्नीस सौ छह में स्टार्ट हुआ था और बरिंद्र कुमार घोष और भूपेंद्र नाथ दत्ता के द्वारा शुरू किया था। किसने? बरिंद्र कुमार घोष और भूपेंद्र नाथ दत्ता के द्वारा शुरू किया गया था 1906 में। तो यहाँ पे करेक्शन कर लीजिएगा। फिर जो आपका रास्त गोफ्तार है ये आपका अठारह सौ इक्यावन में दादा भाई नारोजी ने स्टार्ट किया था। चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 28 की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे देखें सही विकल्प का चूज करना है। भरतपुर का जो अधिग्रहण हुआ था वो आपका 1826 लॉर्ड एमरहर्स्ट के टाइम पे हुआ था, ये आपका बिल्कुल ठीक है यहाँ पे। उसके बाद निजाम और मराठाओं के बीच खरदा की जो लड़ाई हुई थी, जो आपका बैटल हुआ था खरदा का, वो आपका सत्रह में नहीं सत्रह में हुआ था और सर जॉन शोर के टाइम पे हुआ था, ये बिल्कुल ठीक है, लेकिन सत्रह में। तो सेकंड आपका क्या हो गया, गलत। तंजोर आपका सत्रह सौ निन्यानवे, सूरत आपका अठारह सौ, कर्नाटक अठारह सौ एक का प्रशासन अपने अधिकार में लिया था और ये किसके टाइम पे होता है, लॉर्ड वेल्सली के टाइम पे होता है, बिल्कुल ठीक है। ठगी की प्रथा जो जो अंत हुआ था 1830 लॉर्ड विलियम बेंटिक के टाइम पे होता है, ये बिल्कुल ठीक है। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। देखिए अगर हम यहाँ पे आगे भी बात करते हैं कि जो यहाँ पे भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सम्मेलन से कुछ आपको विकल्प चूज करने हैं, तो अगर यहाँ पे हम पहले इलाहाबाद सेशन की बात करेंगे, अठारह सौ अठारह सौ बयानवे में जो आपका इलाहाबाद सेशन हुआ था फ्रेंड्स, वो किसकी अध्यक्षता में हुआ था? वोमेश चंद्र बनर्जी की में। फिर लखनऊ में अठारह सौ निन्यानवे में हुआ था, वो हुआ था रमेश चंद्र दत्त की अध्यक्षता में। कोलकाता 1906 में जो हुआ था वो दादा भाई नारोजी की अध्यक्षता में हुआ था। और मुंबई में 1915 में जो सेशन हुआ था वो एसपी सिन्हा की अध्यक्षता में होता है। इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका डी फोर थ्री टू वन. चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 30 देख लेते हैं। यहाँ पे पहला ऑप्शन आपको दिया हुआ है कि निकोलसन समिति ने अठारह सौ बयानवे में सहकारी संस्थाओं से संबंधित मामलों पर सिफारिशें दी थी, बिल्कुल ठीक है। दत्त समिति ने 1915 में वस्तुओं की कीमत कम के कीमतों के संबंध में अनुशंसाएं दी थी, ये आपका गलत है क्योंकि यहाँ पे 1915 की जगह आपका 1905 होना चाहिए। क्या होना चाहिए? 1915 की जगह 1905। तो जो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे कौन सा विकल्प चूज करना है जो आपका सही नहीं है, तो करेक्ट आंसर जो इसका हो जाएगा वो बी हो जाएगा। फिर देखिए सी देखते हैं, लिंगलित, लिंग लिथगो आयोग ने 1928 में भारत में भूमि सुधारों के संबंध में सुझाव दिए थे, बिल्कुल ठीक है। अमीनी आयोग ने 1778 में अकाल तथा भू राजस्व से संबंधित सिफारिशें दी, ये भी बिल्कुल ठीक है। चलिए फ्रेंड्स इकतीसवें क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ देखिए, यहाँ पे आपको सूची दी हुई है, इसमें से बताना है कौन कौन सी सूची आपकी सही है। प्रिंस ऑफ वेल्स की भारत यात्रा जो हुई थी वो आपकी 1875 में लॉर्ड नॉर्थ ब्रूक के टाइम पे हुई थी, बिल्कुल ठीक। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट की जो समाप्ति हुई थी वो लॉर्ड रिपन ने की और आपकी अठारह सौ बयासी में, बिल्कुल ठीक। कारखाना जो अधिनियम लॉर्ड लैंसडाउन के टाइम पे था, बिल्कुल ठीक है, लेकिन वो अठारह सौ छियानवे में नहीं आया था, डेट यहाँ पे गलत दी हुई है, ये आया था आपका अठारह सौ इक्यानवे में। और द्वितीय अफगान युद्ध जो हुआ था आपका लॉर्ड लिटन के टाइम पे हुआ था अठारह सौ अठहत्तर से 1880। तो यहाँ पे आपका गलत जो है वो आपका थर्ड है और बाकी फर्स्ट सेकंड एंड फोर्थ आपके ऑप्शन नंबर सी सही है। चलिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आपका बत्तीस में दिया हुआ है डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी की स्थापना कब तथा किसने की थी। जो डेक्कन एजुकेशन सोसाइटी है उसकी स्थापना आपकी अठारह सौ चौरासी में हुई थी महादेव गोविंद रानाडे द्वारा। और गौरक्षी सभा की स्थापना कब की गई थी, उसकी की गई थी आपके 1822 में। तो ऑप्शन नंबर बी आपका हो जाएगा सही। चलिए क्वेश्चन नंबर 33 हम देखते हैं। यहाँ पे दिया हुआ है जो आपका रीऑर्गेनाइजेशन हुआ था स्टेट्स का, वो कब कब में हुआ था। जो पहला है आपका 20 फरवरी उन्नीस सौ सत्तासी को किसका हुआ था, अरुणाचल प्रदेश का। 1 दिसंबर उन्नीस सौ तिरसठ को किसका हुआ था, वो आपका नागालैंड का। 21 जनवरी 1972 में आपका हुआ था मणिपुर का। और 16 मई 1975 में आपका सिक्किम का हुआ था। इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। चलिए फिर क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर्थ की अगर हम बात करें तो यहाँ से पूछा गया कौन सा विकल्प इनमें से सही है। गुजरात की जो समुद्र तट रेखा की लंबाई है 1214.70 किलोमीटर है, बिल्कुल ठीक है। भारत की समुद्र तटीय रेखा की कुल लंबाई seven five one six point six kilometre, बिल्कुल ठीक है। पश्चिम बंगाल में तेईस जिले हैं, ठीक है। और इसका जो क्षेत्रफल है आपका वो है अट्ठासी हजार सात सौ बावन किलोमीटर वर्ग का क्षेत्रफल है इसका, ये भी ठीक है। फोर्थ ऑप्शन आपका यहाँ पे गलत है क्योंकि कर्नाटक में आपके 27 जिले नहीं है, 30 जिले हैं, और छत्तीसगढ़ में कितने हैं, 27 जिले हैं, उल्टा दे रखा है दोनों का। तो इसको जो आपके सही ऑप्शन हो जाएंगे वो हो जाएगा first, second and third, option number A is correct. चलिए यहाँ पे आपको कुछ पासेस दी हुई हैं जिन्हें हम दर्रा बोलते हैं। क्या बोलते हैं, प्रमुख दर्रा, ठीक है। और ये आपके मेजर पासेस है इंडिया की, वो किससे कनेक्ट करती है, कौन सी जगह को कौन सी जगह से कनेक्ट करती है। देखिए माना पास देखते हैं हम, ये इसका करेक्ट ऑप्शन होगा आपका वन, कनेक्ट करता है उत्तराखंड को तिब्बत से। छांगला पास की अगर हम बात करते हैं तो छांगला पास जो है आपकी वो कनेक्ट करता है लद्दाख से तिब्बत को। फिर अगर हम पंगासाऊ पास की बात करते हैं तो ये आपका कनेक्ट करता है अरुणाचल प्रदेश को मैंडले से, यानी कि म्यांमार से। रोहतांग पास की बात करते हैं तो इसका आंसर है four, it is called the gateway of Lahaul and Spiti districts, बिल्कुल सही है फ्रेंड्स ये आपका। और इसका जो करेक्ट ऑप्शन आपका हो जाएगा वो होगा आपका बी वन थ्री टू फोर। चलिए फिर फ्रेंड्स यहाँ पे आपका जो कॉपन्स क्लासिफिकेशन है, यानी कॉपन के जलवायु वर्गीकरण से संबंधित सही विकल्प का हमें चयन करना है। चलिए देख लेते हैं यहाँ पे क्या है। जो सी डब्ल्यू जी आपका क्लाइमेट है वो आपका ड्राई विंटर्स से रिलेटेड है, ड्राई विंटर्स को सी डब्ल्यू जी कहा गया है, कहा है कॉपन ने। फिर डी एफ सी जो क्लाइमेट है वो आपका सेकंड से रिलेटेड है, इसको कहा है short summer and winter humid season. अब जो आपका ए एम डब्ल्यू है वो आपका शॉर्ट ड्राई सीजन, और ए एस इसको आ, कहा है, एएस को क्या कहा है, एएस को कहा है आपका ड्राई समर से, यानी कि ये एक से रिलेटेड है। जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा इसका वो हो जाएगा आपका सी। चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 37 देखते हैं हम यहाँ पे, ठीक है। इनमें से कौन सा विकल्प आपका सही है? जो अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान है वो आपका मनीला में है, बिल्कुल ठीक। पशु स्वास्थ्य एवं पशु चिकित्सा जैविकी संस्थान ये आपका जोधपुर में ना हो आपका कहाँ है, कोलकाता में, सेकंड गलत हो गया आपका, ठीक है। जूट कृषि अनुसंधान संस्थान ये आपका बैरकपुर वेस्ट बंगाल में, बिल्कुल ठीक। चौधरी चरण सिंह राष्ट्रीय कृषि विपन विपणन संस्थान जो है आपका वो जयपुर में है। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन का जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका A one three and four. चलिए क्वेश्चन नंबर अड़तीस की अगर हम बात करते हैं, यहाँ पे दो सूची दी हुई है। पहले में आपका वीर सावरकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, ये कहाँ है आपका? यह आपका पोर्ट ब्लेयर में है। फिर है डोबोलिम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, ये आपका गोवा में मिलेगा आपको। गोपीनाथ बारदोली अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है आपका कहाँ पे? गुवाहाटी में। और जो देवी अहिल्याबाई होलकर जो अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा है वो है आपका थर्ड, यानी कि इंदौर में। इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका आंसर नंबर ए। चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर हम 39 देखते हैं। यहाँ थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन में आपके जो लोह इस्पात कारखाने हैं, यानी कि जो आयरन और स्टील फैक्ट्रीज है, उनसे संबंधित सही विकल्प का चयन करना है। भारतीय लोह और इस्पात कंपनी आपकी है हीरापुर में, कहां पे? पश्चिम बंगाल में, बिल्कुल ठीक है। लेकिन ये कब बनी थी आपकी? 1905, यहाँ पे आपका गलत दिया हुआ, ये बनी थी आपकी 1908 में, 1908, याद रखना। बाकी सेकंड देखिए, Visvesvaraya iron and steel company Bhadravati Karnataka 1823, बिल्कुल ठीक। Indian iron and steel company आपकी बर्नपुर वेस्ट बंगाल उन्नीस सौ सैंतीस, बिल्कुल ठीक। भिलाई इस्पात संयंत्र दुर्ग जिला छत्तीसगढ़ उन्नीस सौ आपका पचपन, ये भी बिल्कुल ठीक है आपका। तो जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका यहाँ पे वो हो जाएगा second, third and fourth is your option number D. चलिए फ्रेंड्स ये देख लेते हैं आपका फोर्टियथ क्वेश्चन देख लेते हैं, जो आपका निम्नलिखित में से कौन सी कंपनी महारत्न कंपनी नहीं है। देखिए इनमें से बताना है आपको कौन सी कंपनी महारत्न कंपनी नहीं है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा आपका बी, क्योंकि हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड जो आपकी 1940 और बेंगलुरु में है, 1940 में बनी थी, वो आपकी महारत्न कंपनी नहीं है। बाकी ए सी एंड डी तीनों की तीनों आपकी महारत्न कंपनी है। चलिए फिर इकतालीसवें क्वेश्चन की बात करते हैं कि 2011 के जो जनगणना है उसके अनुसार शीर्ष चार शहरी जनसंख्या प्रतिशत वाले राज्यों से संबंधित सही विकल्प का चयन कीजिए। इसका जो आपका ऑप्शन होगा फ्रेंड्स वो होगा आपका करेक्ट सी। गोवा में आपके सबसे ज्यादा 62.2 परसेंट है, मिजोरम में आपका 52.1 परसेंट एंड तमिलनाडु में आपका 48.4 परसेंट तथा केरल में आपके 47.7 परसेंट है। चलिए फिर भारत के जो भूकंप अनुसंधान है ना, जो भारत के भूकंप अनुसंधान संगठनों से संबंधित सही विकल्प का चयन करना है। जो भारतीय प्रौद्योगिक संस्थान है वो आपका कहाँ है? मुंबई में है। हिमालय भू विज्ञान वाडिया जो संस्थान है वो आपका देहरादून में है। राष्ट्रीय अंतरिक्ष प्रयोगशाला है आपकी कहाँ पे? कोलकाता में फ्रेंड्स, याद रखना। और जो राष्ट्रीय भौतिकी अनुसंधान संस्थान है वो है आपका हैदराबाद में। तो जिसका सही ऑप्शन, जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका option number B two three four one. चलिए क्वेश्चन नंबर 43 की बात करते हैं। तो राष्ट्रीय जो आपके राजमार्ग है, प्रमुख राष्ट्रीय राजमार्गों से संबंधित सही विकल्प का चयन करना है। पहला है आपका N H six. N H six आपका कहां से कहां है? ये आपका धुले से कोलकाता है, 1945 किलोमीटर का है। एन एच नाइन की बात करें, एन एच नाइन आपका मुंबई से विजयवाड़ा 841 किलोमीटर। एन एच अट्ठाईस की अगर हम बात करते हैं तो यह है आपका एनएच अट्ठाईस आपका है बरौनी से लखनऊ फ्रेंड्स, कहां से? बरौनी से लखनऊ 570 किलोमीटर का। और जो आपका एनएच तीन बचता है ये आपका आगरा से मुंबई 1161 किलोमीटर का। जो इसका सही ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए 4321। चलिए अब हम बात करते हैं फोर्टी फोर्थ क्वेश्चन की। यहाँ पे भारत के प्रमुख ताप विद्युत केंद्रों से संबंधित सही विकल्प का चयन करना है, जो आपके मेजर थर्मल पावर स्टेशन हैं इंडिया में फ्रेंड्स। देख लेते हैं कौन कौन से हैं, और ये आपकी यहाँ पे दो सूची दी हुई है। पहले में आपके थर्मल पावर प्लांट्स हैं, दूसरे में उनकी क्षमता है, कितनी क्षमता वो मतलब कितना बिजली प्रोड्यूस करते हैं। जो पहले आपका बदरपुर विद्युत संयंत्र है उसकी आपकी 720 मेगावाट की क्षमता है फ्रेंड्स। उसके बाद रामागुंडम जो ताप विद्युत संयंत्र है उसकी जो क्षमता है वो आपकी 2100 मेगावाट की। देखिए अभी अपग्रेड करके अभी 2600 मेगावाट हो गया है। सिंगरौली जो ताप आपका विद्युत संयंत्र है उसकी 2000 मेगावाट, और कहल कलह गांव जो ताप विद्युत संयंत्र है उसकी है 840 मेगावाट। जिसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 3241। चलिए क्वेश्चन नंबर फोर्टी फिफ्थ देख लेते हैं हम अब। निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करना है। अरहर की प्रमुख किस्में अमर और पारस, बिल्कुल ठीक है। मूंगफली की प्रमुख किस्में चित्रा चौसठ और चंद्रा, बिल्कुल ठीक। गेहूं की प्रमुख किस्में पीताम्बरी और पूसा और जय किसान। ये फ्रेंड्स गेहूं की नहीं है, ये किसकी है? ये आपकी सरसों की है। गेहूं की जगह यहां क्या आएगा? सरसों, तो थर्ड हो गया आपका गलत। कपास की जो प्रमुख किस्में है वो शामली और सुजाता है, बिल्कुल ठीक है। जो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा इसमें आपका वो हो जाएगा first second and fourth, option number C. चलिए छियालीसवां क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पे आपको कथन दिया हुआ है रबड़ के पौधे के लिए गर्म एवं नम जलवायु की आवश्यकता होती है, बिल्कुल ठीक। भारत में रबड़ का सबसे ज्यादा उत्पादन केरल राज्य में होता है, ये ठीक है फ्रेंड्स। यहाँ पे ए बिल्कुल आपका सही है। आर देखिए रबड़ के पौधे के लिए 35 से 45 डिग्री सेल्सियस का तापमान चाहिए होता है, ये यहाँ पे गलत है क्योंकि रबड़ के पौधे के लिए आपको 25 डिग्री सेल्सियस से 35 डिग्री सेल्सियस का तापमान चाहिए होना चाहिए और लगभग 300 सेंटीमीटर, ये 250 सेंटीमीटर ये भी गलत हो गया, लगभग 300 सेंटीमीटर आवश्यक औसत वर्षा होनी चाहिए। तो आर आपका गलत हो गया, ए आपका बिल्कुल ठीक है। तो जो आपका ऑप्शन हो जाएगा सही वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ए सही है लेकिन आर गलत है। चलिए 47 देख लेते हैं हम क्वेश्चन। इसमें कथन दिया हुआ है हिमालय क्षेत्र में भूस्खलन की आवृत्ति में वृद्धि दर्ज की गई है, बिल्कुल ठीक। हिमालय क्षेत्र में भूकंप की आवृत्ति में वृद्धि भी दर्ज की गई है। अर्थक्वेक और जो लैंडस्लाइड्स है वो आपकी ज्यादा बढ़ी है, बिल्कुल ठीक है। आर देखिए हिमालय क्षेत्र में सड़क बांध निर्माण, यहाँ पे क्या चलता रहता है, रोड कंस्ट्रक्शन का काम चलता रहता है, डैम कंस्ट्रक्शन का काम चलता रहता है तथा खनिज के लिए बड़े पैमाने पर खनन माइनिंग का काम चलता रहता है, बिल्कुल सही है। ए और आर आपके दोनों की दोनों सही है और जो आपका आर है वो ए का सही स्पष्टीकरण लेकिन नहीं है। चलिए फ्रेंड्स 48 क्वेश्चन देखते हैं हम। यहाँ पे हमारा कथन दिया हुआ है कि बंगाल की खाड़ी के दक्षिण में उत्पन्न होने वाले चक्रवात, चक्रवात क्या बोलते हैं फ्रेंड्स हम, साइक्लोन्स को बोलते हैं, तमिलनाडु और श्रीलंका को प्रभावित करते हैं, बिल्कुल ठीक है। जनवरी और मार्च के महीने में ये आपका कथन बिल्कुल सही है। कारण देखिए बंगाल की खाड़ी में अधिक तापमान होने के कारण बने निम्न दबाव यानी कि लो प्रेशर से अधिक चक्रवात साइक्लोन्स उत्पन्न होते हैं। दोनों की दोनों आपके बिल्कुल सही हैं। तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी कि ए और आर दोनों सही है तथा आर ए का सही स्पष्टीकरण है। चलिए क्वेश्चन नंबर 49 है आपका, यहाँ पे भी एसर्शन रीजनिंग का है। कथन देखिए आपका एसर्शन क्या है, हिमालय में सबसे ज्यादा क्षेत्र वनाच्छादित है। हिमालय की मिट्टियों में ह्यूमस बहुत ही कम मात्रा में पाया जाता है, बिल्कुल ठीक। सामान्य फसलें उगाने के लिए मिट्टी का जो पीएच है वो 6 से 7 पीएच के बीच में होना चाहिए, बहुत हल्का सा एसिडिक होना चाहिए। तो ये आपका क्या है, इसका आंसर हो जाएगा आपका सी, क्योंकि ए और आर दोनों सही है, लेकिन आर ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। चलिए पचासवें का कथन हम पढ़ते हैं आपका। उत्तर प्रदेश, उत्तर भारत में पश्चिम विक्षोभ यानी कि जो वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस होते हैं उनसे होने वाली वर्षा जौ की फसल के लिए सबसे ज्यादा लाभकारी मानी जाती है। फ्रेंड सबको पता होगा जौ की फसल के लिए नहीं बल्कि गेहूं की फसल के लिए सबसे ज्यादा लाभकारी मानी जाती है, इसलिए ये हो गया आपका गलत। भारत के उत्तरी मैदान में शीत ऋतु के दौरान होने वाली वर्षा पश्चिम विक्षोभों के द्वारा की होती है, वेस्टर्न डिस्टर्बेंसेस के थ्रू कॉज की जाती है, बिल्कुल ठीक है आपका। तो आपका क्या हो जाएगा, आपका ए आंसर हो जाएगा, ए गलत है और आर सही है। चलिए फिर यहाँ पे आपको फिफ्टी फर्स्ट क्वेश्चन देखने को मिलता है। भारत में स्थित जल प्रपातों यानी कि वाटरफॉल से संबंधित जो आपके यहाँ पे सूची दी हुई है उनको करेक्ट मिलाना है कि कौन सी पहली सूची में आपके वाटरफॉल्स दिए हुए हैं, दूसरी सूची में कौन सी नदी पे और कौन सी स्टेट में है। फ्रेंड्स पहला जो है आपका कपिल धारा जलप्रपात है, और जो आपका कपिल धारा जलप्रपात आपका कौन सी नदी पे पड़ता है, ये पड़ता है आपका नर्मदा नदी पे, और कहां पे, मध्य प्रदेश में। फिर आपका हुंडरू जलप्रपात है, हुंडरू जलप्रपात आपका स्वर्णरेखा नदी पे पड़ता है और झारखंड में। दूध सागर जलप्रपात जो है आपका वो मांडवी नदी पे पड़ता है, गोवा और कर्नाटक की सीमा पर। शिव समुद्रम जलप्रपात जो है वो पड़ता है फ्रेंड्स आपका कावेरी नदी में, कहां पे, कर्नाटका में। सही ऑप्शन क्या हो जाएगा इसका, ऑप्शन नंबर बी। चलिए बावनवें क्वेश्चन में आपको दिया हुआ है कि इनमें से कौन सा विकल्प सही नहीं है, कौन सा करेक्ट नहीं है। जो आपका आंसर होगा वो डी है, क्योंकि डी करेक्ट नहीं है। महानदी की जो सहायक नदियां हैं आपकी वो दूध गंगा नदी और पंचगंगा नदी नहीं है फ्रेंड्स, वो कौन सी है आपकी, वो तेल नदी है और शिवनाथ नदी एक्सेट्रा आपकी महानदी की सहायक नदियां हैं। कौन सी, तेल गंगा और शिवनाथ, और भी जो दूसरी हैं वो सहायक नदियां हैं, लेकिन दूध गंगा और पंचगंगा नहीं है। पर यहां पे देखिए ए बी और सी आपके तीनों सही है, एक बार देख लीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर 53 देखते हैं हम यहाँ पे। पहला जो आपकी स्टेटमेंट है, यहाँ पे सही विकल्प का चयन करना है हमें। सहरिया जनजाति राजस्थान की प्रमुख जनजातियों में से एक है, बिल्कुल ठीक है। जनजाति सबसे ज्यादा 12 जिले में पाई जाती है, बिल्कुल ठीक है। पहला कारोबा कोरबा जनजाति मुख्य रूप से झारखंड और छत्तीसगढ़ में निवास करती है, ये भी दूसरा भी बिल्कुल ठीक है। चांगपा जनजाति एक तिब्बती प्रजाति समूह की अर्ध खाना खाना बदोश प्रजाति है, बिल्कुल ठीक। यह जनजाति मुख्य रूप से जम्मू कश्मीर के जस्कर क्षेत्र में पाई जाती है। तो पहले जो तीनों ऑप्शन है वो आपके ठीक हो गए हैं, लेकिन जो फोर्थ ऑप्शन है वो आपका गलत है, क्योंकि उराव जनजाति की जगह यहाँ पे आपका क्या आएगा, खासी जनजाति। खासी जनजाति के लोग बड़े पैमाने पर झूमिंग कृषि करते हैं, झूमिंग एग्रीकल्चर जो होता है वो खासी जनजाति के लोग करते हैं और उराव जनजाति के लोग नहीं करते, जो एक प्रकार की स्थानांतरित कृषि है। तो इसके जो आपके ऑप्शन, आपका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A, first second and third are correct.
चलिए इस देखिए फिफ्टी फोर्थ क्वेश्चन देखिए, यहाँ आपके आपको कंट्री दी हुई है, यहाँ पे उनकी आपकी राजधानियाँ दी हुई हैं। पहली जो आपकी साइप्रस की जो राजधानी है वो कौन सी होगी आपकी साइप्रस की होगी निकोशिया। फिर देखते हैं हम आपकी लेबनान की राजधानी, लेबनान की होगी बेरूत। फिर लाओस की राजधानी, ये देखिए यहाँ पे हम ये हमारी वियतनाम गलत है फ्रेंड्स, वियतनाम जो आपकी लाओस की, आपको पता है वियतनाम खुद एक कंट्री है और वियतनाम की जो राजधानी है वो हनोई है, ठीक है। तो यहाँ पे वियतनाम गलती से टाइपिंग एरर है, टाइपिंग मिस्टेक हो गई। जो लाओस की राजधानी होगी वो क्या है, विएंटियाने है। क्या है लाओस की राजधानी? Vientiane, V I E N T I A N E, Vientiane है। तो ये मिस्टेक यहाँ पे सुधार लीजिएगा। और फिर जो जॉर्जिया की आपकी राजधानी होगी वो क्या है, वो है आपकी तिबिलिस, ठीक है। जॉर्जिया की क्या हो गई, तिबिलिस। चलिए फ्रेंड्स फिफ्टी फिफ्थ का हम देखते हैं, पिट्स इंडिया एक्ट द्वारा यहाँ पे आपको सही विकल्प चुनने हैं। पिट्स इंडिया एक्ट उन्नीस सौ, ये, सत्रह सौ चौरासी के द्वारा ब्रिटिश सरकार ने ईस्ट इंडिया कंपनी पर कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के माध्यम से नियंत्रण स्थापित करने की शुरुआत की थी। ये आपका यहाँ पे फर्स्ट ऑप्शन जो हो जाएगा वो गलत हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे पिट्स इंडिया एक्ट सत्रह सौ चौरासी की जगह ठीक क्या होगा, सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा इन्होंने किया था। किससे? सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा। उसके बाद आपके सेकंड ऑप्शन देखेंगे अगर हम, तो अठारह सौ तिरपन के चार्टर एक्ट के द्वारा विधायी शक्तियों को कार्यपालिका शक्तियों से पृथक करने की व्यवस्था की गई थी, बिल्कुल ठीक है। और सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट के द्वारा बंगाल के गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल का नाम दिया गया था। ये आपके सेकंड और थर्ड यहाँ बिल्कुल ठीक है, जो तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका बी सेकंड एंड थर्ड। चलिए 56 क्वेश्चन देखते हैं और यहाँ पे पूछा गया कि कौन सा विकल्प सही नहीं है, तो इसका आपका आंसर जो हो जाएगा वो हो जाएगा आपका आंसर नंबर सी, क्योंकि यहाँ पे देखिए भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन के द्वारा भारतीयों को विधि निर्माण और प्रशासन दोनों में प्रतिनिधित्व प्रदान किया गया था। ये आपका यहाँ पे गलत है फ्रेंड्स, भारत शासन अधिनियम अठारह सौ अट्ठावन की जगह यहाँ पे क्या होना चाहिए, यहाँ पे होना चाहिए आपका भारत परिषद अधिनियम 1909 के दौरान, 1909 के द्वारा क्या होना चाहिए, भारत परिषद अधिनियम 1909 के द्वारा भारतीयों को विधि निर्माण और प्रशासन दोनों में प्रतिनिधित्व प्रदान किया गया था। तो आपका यहाँ करेक्ट ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी गलत है तो सी ही करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा। बाकी जो आपके ए स्टेटमेंट है, बी स्टेटमेंट और डी स्टेटमेंट है, ये तीनों के तीनों आपकी बिल्कुल सही है, एक बार देख लीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 57 अब हम करते हैं। संविधान सभा से संबंधित सही विकल्प का चयन हमें करना है। भारत के संविधान के गठन की संकल्पना वर्ष 1934 में पहली बार एम एन रॉय ने पेश की थी, बिल्कुल ठीक है। संविधान सभा की पहली बैठक 9 दिसंबर 1946 को हुई थी, ये भी बिल्कुल ठीक है। इस बैठक में मुस्लिम लीग ने हिस्सा नहीं लिया था, ये आपका बिल्कुल ठीक है। उसके बाद देखिए 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा में उद्देश्य प्रस्ताव को आपका क्या दे दिया गया था, सर्वसम्मति से स्वीकार कर लिया गया था। क्या बोलते हैं इनको, ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशंस। तो यहाँ पे जो डेट है ना ये गलत दी हुई है, इसकी जगह आपका क्या आना चाहिए, इसकी जगह आपका आना चाहिए 22 जनवरी 1947। 13 दिसंबर 1946 की जगह 22 दिसंबर 1947 को ये आपके जो ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशंस हैं उनको एक्सेप्ट किया गया था। कहां पे, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में, कब, 22 जनवरी 1947 को। तो जिसका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए।
चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 58 हम अब देख लेते हैं इसका। इसमें क्या दिया हुआ है? संविधान सभा की जो समितियां थी उनसे संबंधित विकल्पों का चयन करना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो संचालन जो आपकी समिति थी जिसको हम स्टीयरिंग समिति, स्टीयरिंग कमेटी बोलते हैं, वो किसकी अध्यक्षता में थी? वो राजेंद्र प्रसाद की अध्यक्षता में थी। प्रांतीय संविधान समिति आपकी सरदार वल्लभ भाई पटेल की आपके अध्यक्षता में थी। कार्य जो संचालन समिति थी वो आपकी डॉक्टर के एम मुंशी की अध्यक्षता में थी, और जो आपकी प्रेस दीर्घा समिति थी वो आपकी उषानाथ सेन की अध्यक्षता में थी। तो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा, वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 59 है, यहाँ पे आपको दिया हुआ select the correct options related to the source of the constitution की कौन सा कहां से हमने बोरो किया है। देखिए कॉन्स्टिट्यूशन में हमारे पास बहुत सारे फीचर्स हैं जो हमने अलग-अलग कंट्रियों के कॉन्स्टिट्यूशन से बोरो किए हैं। तो पहला देखिए यूके से हमने आपका क्या बोरो किया है, ठीक है, और यूके से हमने जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में बोरो किया है वो है फ्रेंड्स हमारा पार्लियामेंट्री गवर्नेंस। क्या है? पार्लियामेंट्री गवर्नेंस, ठीक है। फिर उसके बाद जो यूनाइटेड स्टेट से हमने बोरो किया है वो है आपका इंपीचमेंट ऑफ प्रेसिडेंट। उसके बाद जो आयरलैंड से हमने बोरो किया है वो है आपका nomination of members to Rajya Sabha. और जो हमें साउथ अफ्रीका से बोरो किया है वो है आपका procedure for amendment of the constitution की हमारे संविधान में संशोधन करने के लिए जो प्रोसीजर है वो हमने साउथ अफ्रीका से बोरो किया। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। चलिए क्वेश्चन नंबर 60 आ गया है आपका। क्वेश्चन नंबर 60 में आपको देखना है कि इसमें से आपको सही विकल्प का चयन करना है। पहला, पंचायत की शक्तियां, प्राधिकार और जिम्मेदारियां आपकी 11वीं अनुसूची में, बिल्कुल ठीक है। नगर पालिकाओं की जो शक्तियां हैं, प्राधिकार और उनकी जिम्मेदारियां 12वीं अनुसूची में दी हुई है, बिल्कुल ठीक। असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन से संबंधित में, आ, में उपबंध जो है वो आपकी पांचवी अनुसूची में नहीं है फ्रेंड्स, वो आपका है छठी अनुसूची में। किसमें? छठी अनुसूची में। तो थर्ड आपका यहाँ गलत हो गया। और जो राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश के लिए राज्यसभा में सीटों का आवंटन होता है वो आपका कहां है? वो आपका है चौथी सूची में। तो इसमें थर्ड को छोड़ के बाकी सारे ऑप्शन आपके सही हो जाएंगे। तो करेक्ट ऑप्शन कौन सा है आपका? ऑप्शन नंबर सी। चलिए क्वेश्चन नंबर 61 की ओर चलते हैं। यहाँ पे भी आपको सही विकल्पों का चयन करना है। पहला है प्रत्यक्ष लोकतंत्र के तीन मुख्य भाग होते हैं, तीन नहीं फ्रेंड चार मुख्य भाग होते हैं। कितने? चार। परिप्रच्छा होता है एक, प्रत्यावर्तन होता है, जनमत संग्रह होता है, और चौथा है आपका पहल। ठीक है फ्रेंड्स, ये आपके हो गए चारों। सेकंड देखिए, धर्मनिरपेक्ष शब्द को बयालीसवें संविधान संशोधन 1976 के द्वारा संविधान में जोड़ा गया था, बिल्कुल ठीक है। अप्रत्यक्ष लोकतंत्र में लोगों द्वारा चुने गए प्रतिनिधि सर्वोच्च शक्ति का इस्तेमाल करते हैं और सरकार चलाते हुए कानूनों को बनाते हैं, लॉज को बनाते हैं, बिल्कुल ठीक। संविधान की प्रस्तावना में न्याय तीन विभिन्न रूपों में शामिल किया गया है, सामाजिक न्याय यानी कि सोशल, और आर्थिक न्याय आपके इकोनॉमिक, और राजनीतिक न्याय आपका पॉलिटिकल जस्टिस। ये बिल्कुल ठीक है। फर्स्ट आपका यहाँ पे रॉन्ग है और सेकंड, थर्ड, फोर्थ आपके बिल्कुल सही है। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। चलिए बासठवां क्वेश्चन चलते हैं। यहाँ पे आपको कुछ फंडामेंटल राइट्स के बारे में यानी कि मूल अधिकारों से संबंधित सही विकल्प का चयन करना है। जो अनुच्छेद आपका 17 है वो क्या है? आ, ये आपके अबॉलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी का यहाँ पे अंत हुआ था, जिसको हम अस्पृश्यता का अंत बोलते हैं। अनुच्छेद जो आपका 21 है ना, वो आपका प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का अधिकार है।
अनुच्छेद जो 29 है, अनुच्छेद 29 में आपका अल्पसंख्यकों की भाषा, लिपि और संस्कृत की सुरक्षा दी गई है। फिर अनुच्छेद 16 में लोक नियोजन के विषय में अवसर की समता दी हुई, यानी कि equality of opportunity in matters of public employment. तो जो इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका डी 2314। चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 63 देखते हैं। नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता और अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा को प्रोत्साहन से संबंधित सही विकल्प का चयन करना है। ये क्या है आपके, ये डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स ऑफ पॉलिसी है, नीति निदेशक सिद्धांत है। इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो आपका होगा बी, क्योंकि अनुच्छेद 44 आपका नागरिकों के लिए समान नागरिक संहिता और अनुच्छेद 51 आपका अंतर्राष्ट्रीय शांति एवं सुरक्षा को प्रोत्साहन। चलिए फिर सिक्सटी फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। इसमें भी आपका जो आपके संविधान संशोधन से संबंधित सही विकल्पों का चयन करना है। ठीक है, जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट होते हैं वो किस तरह से की जाती है। संसद उन व्यवस्थाओं को संशोधित नहीं कर सकता है जो संविधान के मूल ढांचे से संबंधित है, यानी कि basic structure of the constitution से संबंधित है। और मुझे कमेंट करके बताइए बेसिक स्ट्रक्चर जो आया आपका कॉन्स्टिट्यूशन का वो कौन से केस में और कौन से ईयर में आया था। फिर संसद के संसद के साधारण बहुमत द्वारा संविधान में संशोधन किया जा सकता है, बिल्कुल संसद के विशेष बहुमत द्वारा संविधान में संशोधन किया जा सकता है, यह भी आपका बिल्कुल ठीक है। जो ऑप्शन नंबर फोर देखिए फिर आप कि संसद के साधारण बहुमत द्वारा एवं आधे राज्य यानी कि विधानमंडलों की संस्तुति द्वारा संविधान में संशोधन किया जा सकता है। यहाँ पे जो साधारण है ना, ये गलत होगा। जो फोर्थ आपका अमेंडमेंट का जो प्रोविजन है वहां पे संसद के क्या होगा, विशेष बहुमत द्वारा और आधे राज्य विधानमंडलों की संस्तुति द्वारा संविधान में संशोधन किया जा सकता है। साधारण जगह क्या आएगा, विशेष बहुमत आएगा। तो जिसका करेक्ट ऑप्शन आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि आपका फर्स्ट तो गलत था तो सेकंड थर्ड एंड फोर्थ आपके क्या है। फ्रेंड्स मैं माफी चाहूंगा क्योंकि यहाँ पे आपका जो ये ऑप्शन है वो ए नहीं है, क्योंकि आपका हमारा फोर्थ गलत है, फर्स्ट सेकंड थर्ड आपके सही हैं, तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा हमारे पास option number C, first second and third सही और फोर्थ हमारा गलत है। साधारण की जगह क्या आएगा, विशेष बहुमत आएगा। चलिए फ्रेंड्स फिर पैंसठ की बात करते हैं हम। केशवानंद भारती मामला 1973 के मूलभूत ढांचे के तत्वों से संबंधित कौन सा विकल्प सही नहीं है। पहला देखिए आपका आंसर हो जाएगा डी, क्योंकि यही सही नहीं है। जो समानता का सिद्धांत और मौलिक अधिकारियों के आधारभूत सिद्धांत है वो हमारे कौन से केस से आए हैं, वो हमारे पास आए हैं I R Kolio case. कौन सा I R Kolio मामला 2007 का। तो डी यहां पे गलत है, तो डी ही सही ऑप्शन हो जाएगा। बाकी भारत की संप्रभुता एवं एकता और व्यक्ति की स्वतंत्रता एवं गरिमा बिल्कुल ठीक है। यहाँ पे संसदीय प्रणाली और एक कल्याणकारी राज्य की स्थापना का जनादेश और संविधान का धर्मनिरपेक्ष चरित्र और संविधान का संघीय चरित्र, ये बिल्कुल आपके किसमें आते हैं, ये आपके मूलभूत ढांचे में आते हैं, यानी कि बेसिक स्ट्रक्चर में आते हैं, और डी आपका नहीं आता है। चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 66 हम देखते हैं। निम्नलिखित में से सही विकल्प का हमें चयन करना है। ठीक है, पहला ऑप्शन देखिए, संसदीय व्यवस्था की विशेषताएं, निचले सदन की आ, का विघटन होना और शक्तियों का सम्मिश्रण इत्यादि, बिल्कुल ठीक। राष्ट्रपति शासन जो होता है उसकी व्यवस्था की विशेषताएं क्या है? एकल सदस्यता और शक्तियों का विभेद इत्यादि, बिल्कुल ठीक। संसदीय व्यवस्था के जो गुण होते हैं आपका व्यापक प्रतिनिधित्व और विधायिका एवं कार्यपालिका के बीच में क्या होता है? हार्मनी होती है, सामंजस्य होता है, ये बिल्कुल ठीक है आपके। और उसके बाद अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर फोर्थ की, तो संसदीय व्यवस्था के दोष जो है हमारे पास, डीमेरिट जो है पार्लियामेंट्री सिस्टम की, वो आपके कुशल व्यक्तियों द्वारा सरकार नहीं होती है। ये क्या होता है? गवर्नमेंट बाय इमैच्योर्स होता है, ठीक है। तो ये हमारे पास यहाँ पे आपका फोर्थ गलत हो जाएगा और जब आपका करेक्ट आंसर होगा वो हो जाएगा आपका सी, क्योंकि यहाँ पे फर्स्ट, सेकंड और थर्ड आपके सही है। चलिए फ्रेंड्स अब सिक्सटी सेवन्थ क्वेश्चन देख लेते हैं हम। सिक्सटी सेवन्थ क्वेश्चन में आपका पूछा गया है कि केंद्र राज्य वित्तीय संबंधों से संबंधित सही विकल्प का चयन करना है। पहला है आपका व्यवसाय, व्यापार, कॉलिंग तथा आपका रोजगारों पर जो कर लगता है वो आपका कौन से अनुच्छेद के अंदर आता है। फ्रेंड्स ये आता है आपका दो सौ छिहत्तर अनुच्छेद के अंदर। यहाँ दो सौ सतासी जो अनुच्छेद है वो गलत है और दो सौ छिहत्तर अनुच्छेद यहाँ पे आपका सही होगा। फिर सेकंड देख लेते हैं, देखिए हम सेकंड में है वस्तु और सेवा कर परिषद, ये आपका अनुच्छेद दो सौ उनासी यानी कि टू सेवेंटी नाइन का ए में आती है फ्रेंड्स। उसके बाद सेकंड बिल्कुल सही है। थर्ड देखिए राज्यों द्वारा लिया गया उधार आपका अनुच्छेद दो सौ तिरानवे में आता है, बिल्कुल ठीक है। और चौथा देखिए बिजली पर करों से छूट आपका अनुच्छेद दो सौ छिहत्तर में नहीं आता है, ये आपका आता है अनुच्छेद दो सौ सत्तासी में। कौन से में? ये वाला जो अनुच्छेद है ना, ये वाला आपका कौन सा है? बिजली पर करों से छूट, ये यहाँ पे आपको मिलता है देखने के लिए। तो ये आपका एक और चार में अनुच्छेद एक्सचेंज कर दीजिए, आपका सही हो जाएगा। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन आपका होगा वो हो जाएगा आपका ए, दो और तीन। चलिए फिर सिक्सटी एट्थ क्वेश्चन देख लेते हैं हम। यहाँ पे आपका दिया गया कि रावी तथा व्यास जल विवाद न्यायाधिकरण और वंशधारा जल विवाद न्यायाधिकरण से संबंधित सही विकल्प का चयन करना है। पहला देखिए रावी तथा व्यास जल विवाद न्यायाधिकरण की स्थापना 1990 में की गई थी, बिल्कुल गलत है। इसकी स्थापना आपकी 1986 में हुई थी, कब? 1986 में। फिर देखिए वंशधारा जल विवाद न्यायाधिकरण की स्थापना आपके 2010 में की गई थी, बिल्कुल ठीक है। उसके बाद देखिए रावी तथा व्यास जल विवाद न्यायाधिकरण में आपके पंजाब, हरियाणा एवं राजस्थान आते हैं, ये भी बिल्कुल ठीक है आपका। फिर फोर्थ देखिए वंशधारा जल विवाद न्यायाधिकरण में आपका उड़ीसा और पश्चिम बंगाल नहीं आता है फ्रेंड्स, वेस्ट बंगाल यहाँ पे आपका गलत होगा, उड़ीसा और आंध्र प्रदेश आते हैं इसमें, कौन सा? उड़ीसा और आंध्र प्रदेश। तो यहाँ पे आपके कौन कौन से गलत हो गए? यहाँ पे आपके फर्स्ट एंड फोर्थ गलत हो गए, सेकंड एंड थर्ड आपके ऑप्शंस सही है, तो आंसर हो जाएगा आपका बी, सेकंड एंड थर्ड। चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 69 देखते हैं हम। यहाँ पे देखिए निम्न में से कौन सा विकल्प सही नहीं है, तो इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा आपका सी, क्योंकि सही नहीं है। 1956 में नहीं, यहाँ पे उन्नीस सौ चौवन में राज्य परिषद के स्थान पर राज्यसभा और जनता के सदन के स्थान पर लोकसभा शब्दों को अपनाया गया था। कब? उन्नीस सौ चौवन में। बाकी देखिए ए, बी और डी यहाँ पे आपके तीनों के तीनों बिल्कुल ठीक है, एक बार देख लीजिएगा। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी की तरफ चलते हैं। उच्च न्यायालय से संबंधित सही विकल्प का चयन करना है। यहाँ देखिए उच्च न्यायालय दिया हुआ है आपको, फिर स्थापना वर्ष और उनकी कहां पे वो आपका सिचुएटेड है, कौन सी उनकी सीट है। मणिपुर उच्च न्यायालय आपका 2013 में इंफाल में है, बिल्कुल ठीक है। फिर उड़ीसा उच्च न्यायालय 1948 कटक में है आपका। फिर उसके बाद हिमाचल प्रदेश उच्च न्यायालय 1971 शिमला में है और कर्नाटक उच्च न्यायालय आपका बेंगलुरु में है, लेकिन यह 1875 में ये स्थापना वर्ष नहीं था इसका, अठारह है इसका स्थापना वर्ष। क्या है? अठारह तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका A one two and three. Friends चलिए आपका अब क्वेश्चन नंबर 71 देखते हैं। किस संविधान संशोधन अधिनियम के अंतर्गत राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और लोकसभा अध्यक्ष से संबंधित विवादों को न्यायालय के क्षेत्राधिकार से बाहर रखा गया है? इसका आंसर होगा ये आपका उनतालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम 1975। कौन सा है? उनतालीसवां, 1975 में। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए अब दूसरे पार्ट है जो इस क्वेश्चन का, उस पर चलते हैं। दूसरे पार्ट में पूछा गया है कि किस संविधान संशोधन अधिनियम के अंतर्गत सिंधी भाषा को आठवीं अनुसूची में पंद्रहवीं भाषा के रूप में शामिल किया गया है। यह किया गया है आपका 21वां संविधान संशोधन है आपका अधिनियम 1967, यानी कि ट्वेंटी फर्स्ट आपका संशोधन है और 1967 में ऐसा हुआ था। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। चलिए सेवेंटी सेकंड क्वेश्चन हम देख लेते हैं। यहाँ पे आपका इन्फ्लेशन से रिलेटेड कुछ दिया हुआ है। मुद्रास्फीति से संबंधित सही विकल्प का चयन करना है। पहला देखिए, मुद्रास्फीति को कम करने के लिए बढ़ाई गई ब्याज दर से आर्थिक विकास प्रभावित होता है, बिल्कुल ठीक। मुद्रास्फीति की वजह से प्रत्यक्ष विदेशी निवेश कम होता है, यह भी ठीक है। जब मुद्रास्फीति की दर तीन से दस के दस परसेंट के बीच होती है तो इसे दौड़ती हुई मुद्रास्फीति कहते हैं, गलत है। दौड़ती हुई मुद्रास्फीति कहा जाता है जब मुद्रास्फीति की दर जो आपकी वो दस से बीस परसेंट के बीच होती है। कितने? दस से बीस परसेंट के बीच होती है। फिर जो कोर मुद्रास्फीति है की अवधारणा उन्नीस सौ इक्यासी में ऑटो एक्सटेन, एक्सटेन ने दी थी, बिल्कुल सही है। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका A, first second and fourth. देखिए यहाँ पे कुछ आपका सेवेंटी थर्ड में आपको मैच ऑफ द फॉलोइंग दिया हुआ है। सूची एक में आपकी समिति है और सूची दो में वो कब और किसके लिए आपकी बनी थी। तो चलिए यहाँ पे देख लेते हैं इसका करेक्ट आंसर आपका क्या होगा फ्रेंड्स। देखिए जो आपकी एम जी जोशी समिति थी वो आपकी बनी थी दूरसंचार में निजी क्षेत्र, ये देखिए ये सेकंड वाला दूरसंचार में निजी क्षेत्र के प्रवेश संबंधी दिशा निर्देशों के लिए उन्नीस सौ चौरानवे में। फिर जो बीके चतुर्वेदी समिति थी वो बनी थी आपकी तेल कंपनियों की वित्तीय स्थिति की समीक्षा के लिए 2008 में। महाजन समिति आपकी बनी थी चीनी उद्योग के लिए उन्नीस सौ सत्तानवे में। और एमसी जोशी जो समिति आपकी बनी थी वो आपकी काले धन से संबंधित विभिन्न पहलुओं की समीक्षा के लिए बनी थी 2011 में। इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा option number B two three one four. Friends question number seventy four की तरफ मूव करते हैं। यहां कहा गया है कि अंतर्राष्ट्रीय संगठनों से संबंधित सही विकल्प का चयन कीजिए। यहां पे एक तरफ आपको संगठन दिए हुए हैं, दूसरी तरफ आपका स्थापना वर्ष दिया हुआ है। चलिए ये भी देख लेते हैं हम। पहले जो है आपका एशियाई विकास बैंक है फ्रेंड्स, एशियाई विकास बैंक आपका बना था 19 दिसंबर उन्नीस सौ छियासठ में। दूसरा आपका संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन है, ये आपका बना है 16 अक्टूबर उन्नीस सौ पैंतालीस को। तीसरा है आपका अंतर्राष्ट्रीय वित्त निगम, ये आपका बना है आपका 20 जुलाई 1956 को। और चौथा है आपका अंतर्राष्ट्रीय विकास संघ यानी कि इंटरनेशनल डेवलपमेंट एसोसिएशन, और ये आपका बना है 24 सितंबर 1960 को। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका option number A four three two one.
चलिए क्वेश्चन नंबर सेवेंटी फिफ्थ पे हम चलते हैं। यहाँ पूछा गया कि किस पंचवर्षीय योजना के दौरान यूटीआई और एफसीआई बैंकों की स्थापना की गई थी। इसका आंसर हो जाएगा आपके तीसरी पंचवर्षीय योजना। कौन सी तीसरी पंचवर्षीय योजना? उसके बाद कौन सी पंचवर्षीय योजना डीपी धार मॉडल पर आधारित थी? उसका आंसर है आपका पांचवी पंचवर्षीय योजना। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी। चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 76 देखते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है कि इनमें से सही विकल्प को आपको चूज करना है। पहला, केंद्र सरकार द्वारा आरोपित प्रत्यक्ष कर यानी कि पूंजी लाभ कर और फ्रिंज बेनिफिट टैक्स, बिल्कुल ठीक है। राज्य सरकार द्वारा आरोपित प्रत्यक्ष कर कौन से होते हैं? परिवहन कर और विज्ञापन कर, बिल्कुल ठीक। राज्य सरकार द्वारा आरोपित प्रत्यक्ष कर हैं आपके व्यवसाय और पथ कर, ये भी ठीक है आपका। उसके बाद फोर्थ देखिए यहाँ पे केंद्र सरकार द्वारा आरोपित अप्रत्यक्ष कर केंद्रीय बिक्री कर, बिल्कुल ठीक है। केंद्रीय बिक्री कर वो आपका आरोपित अप्रत्यक्ष कर होता है जो आपकी सेंट्रल गवर्नमेंट लगाती है। और ये देखिए जो कमोडिटीज ट्रांजैक्शन टैक्स है ना, ये आपका अप्रत्यक्ष कर नहीं है, इनडायरेक्ट टैक्स नहीं है, बल्कि ये आपका केंद्र सरकार द्वारा आरोपित प्रत्यक्ष कर होता है। कौन सा होता है? आपका डायरेक्ट टैक्स होता है। इसी वजह से आपका ऑप्शन नंबर फोर गलत हो जाएगा और जो आपके सही आंसर होगा वो होगा आपका first, second and third option are correct and option number C इसका आंसर हो जाएगा। फ्रेंड्स सेवेंटी सेवेंथ क्वेश्चन देखिए यहाँ पे जीरो हंगर कार्यक्रम तथा स्वस्थ बच्चे स्वस्थ भारत अभियान की शुरुआत कब की गई थी? ये आपकी जीरो हंगर कार्यक्रम की की गई थी 16 अक्टूबर 2017 में, और जो आपका स्वस्थ बच्चे स्वस्थ भारत अभियान को शुरू किया गया था आपका 22 अगस्त 2017 में। Option number B is correct. चलिए क्वेश्चन नंबर 78 हम देखते हैं अब निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही है? संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना का व्यय केंद्र और राज्य सरकारों के बीच पिछहत्तर is to seventy five is to twenty five के अनुपात में बांटा गया है, बिल्कुल ठीक है। जवाहर रोजगार योजना के अंतर्गत कुल रोजगार में से 40% हिस्सा महिलाओं के लिए आरक्षित किया है। ये 40% गलत है क्योंकि इस योजना में 30% हिस्सा महिलाओं के लिए आरक्षित किया गया है। कितना? 30%। फिर देखिए थर्ड ऑप्शन आपका अटल पेंशन योजना से जुड़ने वाले व्यक्ति 60 वर्ष की आयु के बाद कम से कम हजार रुपए और अधिकतम आपके मिनिमम कितना है हजार रुपए और मैक्सिमम आपके 5000 तक की पेंशन राशि प्रत्येक माह प्राप्त करेंगे, बिल्कुल ठीक है। तो फर्स्ट और थर्ड इसके सही हो जाएंगे और जो आपका सही ऑप्शन होगा आपका, देखिए यहाँ पे ऑप्शन डी मिसिंग है, जो सही ऑप्शन है वो मिसिंग है। चलिए इंग्लिश वाले में देखते हैं सही ऑप्शन क्या होगा आपका, ऑप्शन नंबर डी। यहाँ पे डी आपका प्रिंट नहीं हुआ है तो वन एंड थ्री इस क्वेश्चन के आपके सही ऑप्शन होंगे। सेवेंटी नाइन्थ क्वेश्चन पे हम चलते हैं। यहां दिया हुआ है कि सही विकल्पों का आपका चयन करना है। नेशनल प्लानिंग कमेटी का गठन सुभाष चंद्र बोस ने 1938 में किया था, बिल्कुल ठीक। भारत की का प्रधानमंत्री योजना आयोग का पदेन अध्यक्ष होते हैं, बिल्कुल ठीक है। Indian economic planning and its border settings जो पुस्तक लिखी है आपकी वो रमेश चंद्र दत्त ने नहीं लिखी है फ्रेंड्स। क्वेश्चन आपका ऑप्शन नंबर थर्ड आपका गलत हो जाता है, ये आपके गुन्नार मृडाल ने लिखी है। किसने? गुन्नार मृडाल ने लिखी है। और ग्यारहवीं पंचवर्षीय योजना का मुख्य उद्देश्य अधिक तीव्र एवं ज्यादा समावेशी समृद्धि था, बिल्कुल ठीक है। तो इसका ऑप्शन नंबर थर्ड आपका गलत हो गया, बाकी सारे के सारे आपके सही है, तो B option is correct. Question number eighty की तरफ चलते हैं। इन्होंने पूछा है कि नीति आयोग आपका का गठन कब हुआ था? देखिए जो नीति आयोग का गठन हुआ था वो आपका 1 जनवरी 2015 को हुआ था और राष्ट्रीय विकास परिषद का जो आपका गठन हुआ था वो आपका कब हुआ था? 6 अगस्त उन्नीस सौ बावन को हुआ था। और एक और क्वेश्चन पूछा हुआ है, राष्ट्रीय विकास समिति का अध्यक्ष कौन होता है? राष्ट्रीय विकास समिति के अध्यक्ष जो होते हैं आपके प्रधानमंत्री होते हैं। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा फ्रेंड्स वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए। चलिए फ्रेंड्स यहाँ पे आपको क्वेश्चन नंबर 81 में दिया हुआ है कि वित्त आयोग और उनके अध्यक्षों से संबंधित सही विकल्प का चयन करना है। एक पहली सूची में आपको वित्त आयोग दिए हुए हैं, कौन सा वित्त आयोग था, और दूसरी सूची में उनके अध्यक्ष दिए हुए हैं। जो दसवां वित्त आयोग था उसके आपके जो अध्यक्ष थे वो आपके कृष्णचंद्र पंत थे। पांचवें वित्त आयोग के अध्यक्ष आपके महावीर त्यागी हो गए और उसके ग्यारहवें जो वित्त आयोग है आपका उसके अध्यक्ष आपके ए एम खुसरो, और छठवें जो वित्त आयोग था आपका उसके जो चेयरमैन थे वो आपके के ब्रह्मानंद रेड्डी थे फ्रेंड्स। ठीक है, ये ध्यान से देख लीजिएगा, काफी बार क्वेश्चंस पूछ लेते हैं ऐसे। और इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका हो जाएगा three four two one, option number D. Eighty second question में हम आते हैं। यहाँ देखिए, यहाँ भी हमें सही विकल्प का चयन आपका करना है। भारत में आर्थिक सर्वेक्षण वित्त मंत्रालय द्वारा प्रकाशित किया जाता है, बिल्कुल ठीक है। भारत में राजकोषीय नीति का निर्धारण वित्त मंत्रालय द्वारा किया जाता है, यह भी ठीक है। भारत में मौद्रिक नीति का निर्धारण आरबीआई द्वारा किया जाता है, बिल्कुल ठीक। सरकारी व्यय को नियंत्रित करने का प्राधिकार नीति आयोग के अंतर्गत आता है, नहीं ये नीति आयोग के अंतर्गत नहीं आता, ये आता है आपके वित्त मंत्रालय के अंतर्गत। तो फोर्थ आपका गलत हो गया, जो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो option number A, one two and three are correct. चलिए क्वेश्चन नंबर 83 देखते हैं हम। यहाँ पे देखिए आपके भारत के जो राष्ट्रीय उद्यान है यानी कि जो नेशनल पार्क्स है इंडिया के, उनसे रिलेटेड आपको सूचियां दी हुई है। पहला है आपका सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान, ये आपका नेशनल पार्क कब बना था सिमलीपाल में, तो वो हमें आपका बताना है। ये बना था आपका 1980 में। बांदीपुर जो राष्ट्रीय उद्यान है आपका 1974 में, पेरियार राष्ट्रीय उद्यान आपका 1982 और जो दुधवा राष्ट्रीय उद्यान है वो आपका 1977 में बना था। जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी 2143। चलिए फ्रेंड्स फिर क्वेश्चन नंबर 84 हम देखते हैं। यहाँ पे आपके भारत के वन्य जीव अभ्यारण्य से संबंधित सही विकल्प का चयन करना है। पहला है आपका ताल कावेरी, यानी कि जो ताल कावेरी है यहाँ पे वन्यजीव अभ्यारण्य दिए हुए हैं, वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज दी हुई है, फिर वो कौन से राज्य में स्थित है ये दिया हुआ है। जो आपका ताल कावेरी है वो आपका कर्नाटका में स्थित है। आपका फिर सतकोशिया जो आपका गॉर्ज है वो आपका उड़ीसा में स्थित है। किताम आपका कहाँ पे है, सिक्किम में, एंड नोकलेम आपका कहाँ पे है, ये आपका मेघालय में है। जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 4132। चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 85 हम यहाँ देखते हैं। Select the correct options related to the Ramsar sites located in India. देखिए जो हरिके लेक है आपकी वो कब रामसर की लिस्ट में आई, वो आई आपकी 1990 में। चिलिका लेक आई आपकी फ्रेंड्स 1981 में। कोलेरू लेक आई आपकी 2002 में। और जो सुंदरबन वेटलैंड्स है वो आपकी रामसर साइट की लिस्ट में कब आई, ये आई आपकी 2019 में। इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर सी 3421। क्वेश्चन नंबर 86 देख लेते हैं। यहाँ पे आपका पूछा हुआ है कि निम्नलिखित में से सही विकल्प का चयन करना है। प्रत्येक वर्ष 22 मई को विश्व जैव विविधता दिवस मनाया जाता है, बिल्कुल ठीक है। सिकोया वृक्ष संयुक्त राज्य अमेरिका के उत्तरी कैलिफोर्निया में पाया जाता है, बिल्कुल ठीक। इसे सबसे ऊंचा जीवित वृक्ष माना जाता है। उसके बाद थर्ड ऑप्शन देखिए, फर्स्ट एंड सेकंड आपके बिल्कुल ठीक है। माधव गाडगिल ने टुमारोज बायोडाइवर्सिटी पुस्तक लिखी है, ये आपके माधव गाडगिल ने नहीं लिखी है, ये आपकी लिखी है वंदना शिवा ने। किसने? वंदना शिवा ने। और जो इसके करेक्ट ऑप्शंस आपके हो जाएंगे वो हो जाएंगे 1 एंड 2, तो इसकी वजह से आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो गया।
चलिए क्वेश्चन नंबर 87 देखते हैं हम। आपका यहाँ पे सही विकल्प का चूज करना है यहाँ पे भी। फर्स्ट देखिए, भारत में पूर्वी हिमालय और पश्चिमी घाट को पारिस्थितिक उष्ण स्थल माना जाता है, बिल्कुल सही है। जैव विविधता के कम होने का सबसे मुख्य कारण आवासीय विनाश को माना जाता है, बिल्कुल ठीक। इंडियन फ्लाइंग फॉक्स बिल्ली की एक प्रजाति है। फ्रेंड्स, ये आपकी बिल्ली की प्रजाति नहीं है, ये आपकी चमगादड़ की एक प्रजाति है और इसे ग्रेटर इंडियन फ्रूट बैट कहा जाता है, कैट नहीं बैट कहा जाता है, के नाम से भी जाना जाता है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका one and two and B is your correct answer. चलिए फिर क्वेश्चन नंबर 88 की बात करते हैं हम। यहाँ पे जो फॉरेस्ट प्रोटेक्शन एक्ट है आपका, वो कब आया था? वो 1980 में। फिर जो Indian wild life protection act implement किया गया था आपका 1972 में। और उसके बाद when was the term ecological niche first used by the Joseph Grinnell, ये आप उन्होंने किया था 1917 में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा option number A. Friends question number 89 हम देख लेते हैं आपका सही विकल्प का चयन करना है। शुष्क हवा में सबसे ज्यादा मात्रा नाइट्रोजन गैस की होती है, लगभग 78.08%, बिल्कुल ठीक। ऑस्ट्रेलिया के पर्यावरण संरक्षण के लिए ग्रीन आर्मी को स्थापित किया, बिल्कुल ठीक है। ग्रीन डेवलपमेंट पुस्तक को डब्ल्यू एम एडम्स ने लिखा है, यह भी बिल्कुल ठीक है। विश्व पर्यावरण दिवस 2019 की थीम बीट प्लास्टिक पॉल्यूशन नहीं थी, ये गलत है। यहाँ पे इसकी थीम थी आपकी वायु प्रदूषण यानी कि एयर पॉल्यूशन। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएंगे आपके फर्स्ट सेकंड एंड थर्ड हो जाएंगे और इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर डी। नाइनटीथ क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे आपको ध्वनि प्रदूषण से संबंधित सही विकल्प का चयन करना है। एक तरफ आपके दिखे दिए हुए हैं, एक तरफ ध्वनि स्रोत दिए हुए हैं और दूसरी तरफ आपके ध्वनि डेसिबल्स में ध्वनि दी हुई है। जो आपका फुसफुसाहट है वो कितने डेसिबल्स होती है? फुसफुसाहट में 30 डेसिबल्स होते हैं फ्रेंड्स। ट्रक की आवाज 80 से 85 डेसिबल्स, जो आपका रॉकेट का इंजन होता है 180 डेसिबल्स और पत्तियों की जो सरसराहट होती है वो आपकी 20 डेसिबल्स। तो करेक्ट ऑप्शन इसका हो जाएगा सी 3421। चलिए फ्रेंड्स फिर नाइन्टी फर्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नाइन्टी फर्स्ट क्वेश्चन में कहा है राष्ट्रीय व्यापक वायु गुणवत्ता मापदंड को नवंबर 2009 में संशोधित किया गया था और इसमें 12 प्रदूषकों को शामिल किया गया था। इनमें से कौन सा प्रदूषक इसमें शामिल नहीं है? देखिए आंसर हो जाएगा आपका डी, क्योंकि नाइट्रोजन ऑक्साइड इसमें शामिल है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड तो इसमें शामिल है, लेकिन जो आपका कार्बन डाइऑक्साइड है ना वो इन 12 आपके पॉल्यूटेंट्स में यानी कि 12 प्रदूषकों में शामिल नहीं है। कौन सा कार्बन डाइऑक्साइड शामिल नहीं है, इस वजह से आपका ऑप्शन डी गलत हो गया। अब 12 कौन कौन से सुन लीजिए एक बार। सल्फर डाइऑक्साइड है, नाइट्रोजन डाइऑक्साइड है, पीएम टेन, पीएम टू ozone है, लेड है, कार्बन मोनोऑक्साइड है, अमोनिया है, बेंजीन है, आर्सेनिक, निकेल और बेंजो अपायरीन है। आपके आपके 12 की 12 पूरे जो है आपके क्या है पॉल्यूटेंट्स हैं। चलिए नाइन्टी सेकंड क्वेश्चन देख लेते हैं हम। नाइन्टी सेकंड क्वेश्चन, एक प्रक्रिया जिसमें पौधे मिट्टी से ठोस धातु या कार्बनिक प्रदूषकों को ग्रहण करके उन्हें वाष्पशील पदार्थों यानी कि गैस में परिवर्तित करके वातावरण में छोड़ देते हैं, इस प्रक्रिया द्वारा पारा को मृदा से निष्कासित किया जाता है। इस प्रक्रिया का नाम क्या है? इसका नाम है आपका फाइटोवोलेटाइलाइजेशन। क्या है फ्रेंड्स? फाइटोवोलेटाइलाइजेशन। ये option number B is correct.
चलिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 93 में आईयूसीएन के अंतर्गत शामिल जीवों से संबंधित सही विकल्प का चयन करना है। पहला है आपका लार्ज रॉक कैट, इसका आपका संबंध है तमिलनाडु के पूर्वी घाट पर और ये गंभीर रूप से आपकी संकटग्रस्त है, तमिलनाडु के पूर्वी घाट पर मिलती है ये। फिर है खरई ऊंट, ये आपको केवल गुजरात में पाया जाता है और ये आपका क्या है, एंडेंजर्ड यानी कि संकटग्रस्त है। काली गर्दन वाला जो सारस होता है ना आपका, वो आपको कहां मिलता है? वो मिलता है चीन, लद्दाख में, और चीन में, भारत में लद्दाख में मिलता है, भूटान में मिलता है। और ये आपका क्या है, सुभेद्य यानी कि वल्नरेबल है। उसके बाद जो भारतीय शाही है ये आपका कहां मिलता है? ये आपको मिलता है भारत, चीन, नेपाल, श्रीलंका, पाकिस्तान और टर्की में। और ये क्या है आपका, ये फ्रेंड्स आपका संकट मुक्त है यानी कि लीस्ट कंसर्न है। इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number C is correct. Question number 94 में पूछा गया है कि पौधों के वर्गीकरण से संबंधित कौन सा विकल्प सही है। सूची वन और सूची दो दी हुई है। जो आपके जिम्नोस्पर्म्स प्लांट है वो कौन से होते हैं? चीड़ के पेड़ और उसमें आपके फर के पेड़ आते हैं। एंजियोस्पर्म्स यानी कि मोनोकोट्स प्लांट जो है आपके वो ट्यूलिप्स और ऑर्किड्स उसमें आते हैं। टेरिडोफाइट्स जो प्लांट्स हैं आपके उसमें आपके फर्न और क्लब काई आता है। ब्रायोफाइट्स जो होते हैं आपके प्लांट्स उसमें आपकी काई और लिवरवर्ट्स आते हैं यानी कि मॉजेस और लिवरवर्ट्स आते हैं। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा इसमें A three four two one. Friends question number 95 देखते हैं अब हम। यहाँ पे 95 जो है आपके विभिन्न पुरस्कार और उनकी धनराशि से संबंधित सही विकल्प। यहाँ सूची वन में आपको पुरस्कार, सूची टू में उनकी धनराशि दी हुई है। जो आपका गांधी शांति पुरस्कार है यानी कि गांधी पीस प्राइज के लिए कितनी धनराशि दी जाती है? एक करोड़ रुपए धनराशि दी जाती है। मूर्ति देवी पुरस्कार के लिए आपको चार लाख रुपए मिलते हैं। ज्ञानपीठ पुरस्कार के लिए आपको ग्यारह लाख रुपए मिलते हैं और जवाहरलाल नेहरू पुरस्कार में आपको पच्चीस लाख रुपए मिलते हैं। इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका option number C four three one two. Friends question number 96 देखिए आप। क्वेश्चन नंबर 96 में यूनेस्को की विश्व विरासत सूची में शामिल भारतीय स्थलों से संबंधित सही विकल्प का चयन करना है। ये जो इंडियन साइट्स है वो आपकी वर्ल्ड हेरिटेज जो लिस्ट है यूनेस्को की उसमें इंक्लूडेड है और वो कब इंक्लूड की गई। पहले है आपका कालादियो कियोलादियो आपका जो नेशनल पार्क है यानी कि राष्ट्रीय उद्यान है वो आपका उन्नीस में शामिल किया गया। महान हिमालय राष्ट्रीय उद्यान आपका 2014 में, सुंदरबन राष्ट्रीय उद्यान आपका शामिल हुआ उन्नीस सौ सत्तासी में, सूर्य मंदिर शामिल हुआ उन्नीस सौ चौरासी में। इसका जो आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number D one four two three. Ninety seventh question आपके सामने है, लुम्बिनी महोत्सव का आयोजन दिसंबर माह में कहां पर किया जाता है? कृषकों से संबंधित पौष मेले का आयोजन किस राज्य में किया जाता है? इसका आंसर हो जाएगा आपका लुम्बिनी महोत्सव हैदराबाद में, और जो आपका पौष का जो मेला है वो आपका पश्चिम बंगाल में आयोजन किया जाता है। उसका आंसर बी हो जाएगा, option B is correct. Ninety eighth question आपके सामने है, यहां पूछा है कि कांग चिम्बा एक प्रकार की यात्रा है, इसे किस राज्य में जुलाई माह में आयोजित किया जाता है? यह हो जाएगा इसका आंसर होगा आपका मणिपुर। फिर कंबाला जो भैंसों की दौड़ होती है उसका आयोजन नवंबर से मार्च के मध्य किस राज्य में किया जाता है? वो कर्नाटक में किया जाता है। आंसर हो जाएगा आपका ए।
चलिए क्वेश्चन नंबर 99 को हम देखते हैं। यहाँ पूछा गया which of the following options are related to protozoa borne. ठीक है, जो प्रोटोजोआ बॉर्न है आपके, वो आपका काला आजार है। क्या है प्रोटोजोआ से क्या होता है? काला आजार या फिर ब्लैक फीवर इसको हम बोलते हैं। उसके बाद जो बैक्टीरिया की बॉर्न डिजीज है फ्रेंड्स, वो आपका ट्यूबरक्लोसिस है। कौन सी है बैक्टीरिया की कौन सी होती है? ट्यूबरक्लोसिस होती है। और जहां पे रेबीज है ना, इसका देखिए थोड़ा सा ऑप्शन में जो ऑप्शन तो सी होना चाहिए था इसका प्रोटोजोआ बॉर्न के हिसाब से, काला आजार क्योंकि प्रोटोजोआ बॉर्न होता है, बट जो रेबीज है ये आपका वायरस से होता है। किससे होता है रेबीज? इसका एक वायरस होता है, ठीक है, ये आपका बैक्टीरिया नहीं होगा। और जो बैक्टीरिया है वो किसका होता है? ट्यूबरक्लोसिस हो गया आपका, प्लेग, डिप्थीरिया, कॉलरा, ये आपकी बैक्टीरियल डिजीजेस हैं फ्रेंड्स। चलिए तो यहाँ पे रेबीज का क्या हो जाएगा आपका? वायरस। चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 100 देखते हैं हम आपका। यहाँ देखिए, यहाँ पे सही मिलान करना है। पहले में आपके क्या दिए हुए हैं? फैमिली दी हुई है, फिर उनके प्लांट्स दिए हुए हैं, ठीक है। म्यूजेसी में कौन सा आएगा आपका? म्यूजेसी में कौन सा प्लांट आता है? म्यूजेसी में आएगा आपका धतूरा, रोजेसी में आएगा आपका प्याज, और सोलेनेसी में आएगा आपका केला, और लिलीएसी में आपका कौन सा आता है? बादाम आता है। इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा इसका आपका A two three four one. One zero one question है आपके लिए यहाँ पे। यहाँ देखिए, यहाँ पे आपका विभिन्न तत्वों की कमी से पौधे में होने वाले रोगों से संबंध में सही विकल्प चुनना है। यहाँ पे आपके पौधे के विभिन्न रोग दिए हुए हैं और यहाँ पे किस तत्व की कमी की वजह से होते हैं वो दिया हुआ है। आंवले में आंतरिक जो नाइक्रोसिस होती है वो आपकी बोरॉन की कमी की वजह से होती है। मटर का जो आपका मार्श रोग है वो आपकी मैग्नीज की कमी की वजह से होता है। गाजर में जो आपका कोटार स्पॉट है वो आपका कैल्शियम की कमी की वजह से होता है। और फूल गोभी में जो आपकी बटनिंग होती है वो आपकी नाइट्रोजन की कमी की वजह से होता है। ऑप्शन बी इसका करेक्ट हो जाएगा four one two three. Question number one zero two देखते हैं हम। हेपेटाइटिस बी या सी के वायरस तथा ज्यादा शराब पीने के कारण लीवर साइरोसिस नामक रोग होता है। बिल्कुल ठीक है, लीवर खराब हो जाता है उससे। लीवर साइरोसिस रोग में मानव शरीर की त्वचा और मांसपेशियां कड़ी होने लगती है, ये भी बिल्कुल ठीक है। इसका जो आपका आंसर हो जाएगा वो बी हो जाएगा, क्योंकि ए और आर दोनों सही हैं तथा जो आपका आर है वो ए का सही स्पष्टीकरण फ्रेंड्स नहीं है, इसलिए इसका आंसर बी हो गया है। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखते हैं यहाँ पे हम। कथन क्या है यहाँ पे? टेट्रा इथाइल लेड बेंजीन टूलीन और जाइलिन के मिश्रण, यानी कि जो बीटीएक्स बनता है आपका, अच्छे अपस्फोटन रोधी यौगिक माने जाते हैं, एंटीनॉक कंपाउंड्स अच्छे माने जाते हैं, बिल्कुल ठीक है। अपस्फोटन की प्रक्रिया को कम करने के लिए ईंधन में अपस्फोटन रोधी यौगिक को मिलाया जाता है, यह भी बिल्कुल ठीक है। ए और आर दोनों सही है, इसका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा बी, क्योंकि यहाँ पे ए और आर आपके दोनों सही है, लेकिन जो आर है वो ए का सही स्पष्टीकरण नहीं है। Friends question number one, one zero four है आपके सामने। यहाँ पूछा गया कौन सा ऑप्शन आपका करेक्ट नहीं है। Electromotive force of the voltaic and Daniell cell आपकी 1.08 वोल्ट होती है, बिल्कुल ठीक है। Electromotive force of dry and Leclanche cell की आपकी क्या होती है, जी फाइव ज़ीरो होती है। कितनी होती है फ्रेंड्स? डेढ़ वोल्ट होती है, वन पॉइंट फाइव ज़ीरो। यहाँ पे एक वोल्ट गलत है। Electromotive force of the lead accumulator cell दो वोल्ट होती है। Electromotive force of car battery with six cells आपकी वन पॉइंट ज़ीरो फाइव वोल्ट होती है। जो इसका करेक्ट ऑप्शन आपका हो जाएगा वो हो जाएगा वन, थ्री एंड फोर। तो देख लेते हैं कौन सा वाला ऑप्शन आपका सही है। ये देखिए ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए 105 क्वेश्चन पे चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? एंटी लेजर का प्रयोग तार विहीन संचार प्रणाली के लिए किया जाता है। बिल्कुल ठीक, जर्मेनियम से बने होने के कारण क्लाउड कंप्यूटिंग में एंटी लेजर का प्रयोग बहुत बड़े स्तर पर किया जा रहा है। जर्मेनियम से नहीं बना होता, ये सिलिकॉन से बना होता है। किससे बना होता है? सिलिकॉन से। वायुमंडल में उपस्थित प्रदूषक कणों की पहचान करने में एंटी लेजर का प्रयोग किया जाता है, प्रयोग होता है। बिल्कुल ठीक है। तो आपका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, one and third. Friends question number 106, यहाँ देखिए कथन है घड़ी तथा श्रवण यंत्रों में मरकरी सेल का प्रयोग किया जाता है। बिल्कुल ठीक है, मरकरी सेल के प्रयोग कम विद्युत मात्रा की आवश्यकता वाले यंत्रों में किया जाता है, यह भी आपका बिल्कुल ठीक है। इसका आंसर हो जाएगा आपका ए, क्योंकि ए और आर दोनों सही है तथा आर जो है वो ए का सही स्पष्टीकरण भी है। 107 क्वेश्चंस पे, क्वेश्चन पे चलते हैं। प्रोटीन से संबंधित सही विकल्प का यहाँ पे आपको चयन करना है कि कौन सा प्रोटीन आपको कहाँ पाया जाता है। देखिए यहाँ पे दो सूची दी हुई है, पहली सूची में आपको प्रोटीन दिया हुआ है, दूसरी सूची में कहाँ कहाँ वो प्रोटीन आपके पाए जाते हैं। जो गॉसिपिन प्रोटीन है वो आपका कीटनाशक के रूप में प्रयोग की जाती है, इसे हम कपास का प्रोटीन भी बोलते हैं। फिर आपका है ग्लेडाइन प्रोटीन, ग्लेडाइन प्रोटीन आपका गेहूँ में पाया जाता है। तीसरा है आपका प्रोलेमिन्स प्रोटीन, ये आपका दालों में पाया जाता है। और है फिर साइटोक्रोम प्रोटीन, ये आपका कहां पाया जाता है? श्वसन प्रक्रिया को पूर्ण करने में सहाय-, सहायता करता है और माइटोकॉन्ड्रिया में आपका पाया जाता है। इसका जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number B. Question number 108 देखिए, क्वेश्चन नंबर 108 में सही विकल्प का चूज करना है। जो आपका ग्रेविटेशनल फोर्स होता है यानी कि गुरुत्व आकर्षण बल जो होता है, एक प्रबल बल नहीं है, एक दुर्बल बल है, यह अनंत दूरी पर भी काम करता है। ठीक है, दुर्बल नाभिकीय बल बहुत ही कम दूरी पर काम करता है। और ये क्या है आपका दुर्बल नाभिकीय बल, सेकंड ऑप्शन आपका बिल्कुल ठीक है। उसके बाद थर्ड देखिए, विद्युत चुंबकीय बल एक दुर्बल बल है। नहीं फ्रेंड्स, ये दुर्बल बल नहीं है, ये एक प्रबल बल है, यह अनंत दूरी पर काम नहीं करता है। प्रबल नाभिकीय बल सबसे प्रबल प्राकृतिक बल है, यह अत्यंत कम दूरी पर काम करता है। बिल्कुल ठीक, तो आपके सेकंड और फोर्थ यहाँ पे आपके ठीक है, फर्स्ट एंड थर्ड आपके गलत हो गए हैं। चलिए करेक्ट ऑप्शन चूज करते हैं, तो आपका ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 109 देखते हैं। सिल्वर के यौगिक, यौगिकों से संबंधित सही विकल्प का चयन करना है। जो आपका सिल्वर नाइट्रेट है, जिसको लूनर कास्टिक कहा जाता है, वो आपका शाही जो चुनाव में लगाते हैं ना, वोट डालने के बाद जो उंगली पे आ, आपके नाखून पे शाही लगाते हैं, वो आपका सिल्वर नाइट्रेट वहां यूज होता है। ठीक है, फिर सिल्वर ब्रोमाइड है आपका, सिल्वर ब्रोमाइड आपका फोटोग्राफिक प्लेट बनाने में यूज होता है। सिल्वर क्लोराइड, इसको हम हॉर्न सिल्वर भी बोलते हैं, ये हमारे पास फोटोक्रोमेटिक कांच बनाने में यूज होता है। सिल्वर आयोडाइड, ये आपका जो आर्टिफिशियल रेन, कृत्रिम वर्षा कराने में यूज होता है। इसका जो करेक्ट आपका आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number C two four one three.
क्वेश्चन नंबर 110 देखते हैं। यहाँ पे देखिए कोयले के जो खनिजों में कार्बन की जो प्रति परसेंटेज होती है उससे संबंधित सही विकल्प चुनने हैं। पीट कोयले में कार्बन की मात्रा 60 से 70 नहीं होती फ्रेंड्स, 50 परसेंट से कम होती है, ठीक है, तो पहला गलत। लिग्नाइट कोयले में कार्बन की मात्रा ये कितनी होती है यहाँ पे 60 से 70 परसेंट तक होती है, तो ये भी गलत हो गया है। बिटुमिनस कोयले में कार्बन की मात्रा पिछहत्तर से पिचासी परसेंट बिल्कुल ठीक। एंथ्रासाइट कोयले में कार्बन की मात्रा नब्बे से पिचानवे या नब्बे से अट्ठानवे परसेंट बिल्कुल ठीक। इसके जो आपके करेक्ट ऑप्शन हो जाएंगे वो थ्री और फोर हो गए और इसकी वजह से इसका जो आंसर होगा वो आपका हो जाएगा option number B. Question number 111 में देखेंगे हम which of the following elements does not belong to chalcogen group of P block. ये आपका हीलियम है और लाइटेस्ट जो मेटल एलिमेंट होता है वो आपका लिथियम है। Answer number D is correct. चलिए क्वेश्चन नंबर आपका 112 देखते हैं। यहाँ पे सही विकल्प का चयन करना है। अति तीव्र चाल को मापने की इकाई को मैक कहते हैं, बिल्कुल ठीक। किसी माध्यम में ध्वनि की चाल को एक मैक कहते हैं, ये बिल्कुल सही है। एक मैक से अधिक चाल को हम हाइपरसोनिक नहीं, क्या बोलते हैं? एक मैक से अधिक चाल को हम क्या बोलते हैं? सुपरसोनिक बोलते हैं। क्या सुपरसोनिक बोलते हैं? तो आपका सेकंड ऑप्शन गलत हो गया। थर्ड देखिए, पांच मैक से जो अधिक चाल होती है उसको सुपरसोनिक नहीं बोलते हैं बल्कि उसको हाइपरसोनिक बोलते हैं। तो टू और थ्री यहाँ पे इंटरचेंज करे हुए हैं इन्होंने, ये गलत हो गए और आंसर हो जाएगा आपका ए सिर्फ एक। चलिए क्वेश्चन नंबर 113 हम करते हैं अभी। उत्तर प्रदेश से संबंधित सही विकल्पों का चयन करना है। सर्वाधिक खुले वन क्षेत्रफल वाला जिला वो सोनभद्र है, बिल्कुल ठीक है। सबसे कम वन क्षेत्रफल वाला जिला जो है वो भदोही तो है, लेकिन जो उसका एरिया यहां दिया हुआ है वो गलत है। सात की जगह यहां क्या होना चाहिए? तीन वर्ग किलोमीटर। तो सेकंड आपका गलत हो गया। सर्वाधिक वन प्रतिशत वाले चार जिले आपका सबसे पहले सोनभद्र आता है, दूसरे नंबर पे चंदौली, तीसरे नंबर पे पीलीभीत, चौथे नंबर पे मिर्जापुर। सर्वाधिक अति सघन एवं अति सघन वन क्षेत्रफल वाला जो जिला है वो आपका लखीमपुर खीरी है। तो इसमें सेकंड आपका गलत हो गया है और फर्स्ट थर्ड एंड फोर्थ आपके सही है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा option number D. Question number 114 देखते हैं। यहां पूछा गया है कि आपको मकनपुर जो मेला है वो कहां लगता है? वो आपका फारुखाबाद में लगता है। और जो कलिंजर मेला आपका लगता है वो आपका कहां लगता है? बांदा में, ठीक है। तो option number B is the correct answer. Question number 115 देखिए, यहाँ पे मैच ऑफ द फॉलोइंग है। National centre for agro forestry आपका झांसी में है, Indian institute of carpet technology आपका भदोही में है, national seed research and training centre आपका वाराणसी में है और national bio fertiliser development centre आपका कहां पड़ता है? ये आपका गाजियाबाद में पड़ता है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा आपका 4321, यानी कि option number C. Question number 116 आपके सामने है। यहां पूछा गया कि 148 किलोमीटर लंबी बेंगलुरु रेल उपनगरी परिवहन परियोजना के लिए कितने रुपए प्रस्तावित किए गए हैं। इसके लिए आपके 18,600 करोड़ रुपए प्रस्तावित किए गए हैं और ये आपका केंद्रीय बजट 2020-2021 के अकॉर्डिंग है। फिर राष्ट्रीय गैस ग्रिड का कितने किलोमीटर और विस्तार प्रस्तावित किया गया है, वो आपका विस्तार जो प्रस्तावित किया गया है 10,800 kilometre. Option number A correct हो जाएगा।
फिर 117 जो क्वेश्चन है आपका, वहाँ पे भारत नेट कार्यक्रम तथा केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख के लिए कितने रुपए आवंटित किए गए हैं? जो भारत नेट कार्यक्रम के लिए आवंटित किए हैं वो 6000 करोड़ रुपए और केंद्र शासित प्रदेश लद्दाख के लिए 5958 करोड़ रुपीस आपके आवंटित किए गए हैं। किसमें? केंद्रीय बजट 2020-2021 में। Option number C is correct. Question number 118 की बात करें तो लखनऊ में राष्ट्रीय प्रेरणा स्थल की स्थापना के लिए कितने रुपए प्रस्तावित किए गए हैं? तो ये हो जाएगा आपका 50 करोड़ रुपए। और राष्ट्रीय ग्राम स्वराज अभियान योजना के अंतर्गत कितने रुपए प्रस्तावित किए गए हैं? वो है चार सौ अट्ठावन करोड़। और ये सब आपका अकॉर्डिंग टू उत्तर प्रदेश के बजट से है, 2020 जो 2021 का उत्तर प्रदेश का बजट है उसके अकॉर्डिंग है। आंसर हो जाएगा यहाँ पे करेक्ट डी। क्वेश्चन नंबर 119, 119वां क्वेश्चन नंबर यहाँ पूछा गया, जनजातीय जिलों में वनावरण में कितने वर्ग किलोमीटर की वृद्धि दर्ज की गई है? वो की गई आपकी ट्रिपल वन एट वर्ग किलोमीटर, एक हजार एक सौ अठारह वर्ग किलोमीटर की वृद्धि दर्ज की गई है। और जनजातीय जिलों में कुल वन क्षेत्रफल, इन जिलों के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल के कितने प्रतिशत है? यह है आपकी सैंतीस पॉइंट चौवन प्रतिशत। और ये सब आपका भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2019 के अकॉर्डिंग इन्होंने पूछा है। क्वेश्चन नंबर 120 की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पे आपका पूछा गया है कि उत्तर प्रदेश में झाड़ियों तथा खुले वन का वनावरण कितने वर्ग किलोमीटर है? ये है फ्रेंड्स आपका झाड़ियों का है पांच सौ छियासी पॉइंट बावन वर्ग किलोमीटर और खुले वन है आपके आठ हजार एक सौ नौ पॉइंट आपके वन एट वर्ग kilometre. Option number A is correct. चलिए क्वेश्चन नंबर 121वां देखते हैं हम। यहाँ पूछा गया है कि निम्नलिखित में सही विकल्प का चयन करना है। आत्मनिर्भर उत्तर प्रदेश रोजगार अभियान 26 जून 2020 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा शुरू किया गया है। बिल्कुल ठीक, इस अभियान के अंतर्गत 15,000 टूल किट बांटे जाएंगे। 15,000 नहीं फ्रेंड्स, 5,000 टूल किट बांटे जाएंगे। यह एक पच्चीस, यह एक 125 दिवसीय अभियान है। बिल्कुल ठीक है, ऑप्शन करेक्ट हो जाएंगे आपके option number B, one and third are correct. Question number 122 देखते हैं हम यहाँ पे। यहाँ पे देखिए, हाल ही में नीति आयोग और Bill and Melinda Gates Foundation ने मिलकर एक व्यवहार परिवर्तन अभियान navigate to new normal launch किया है। बिल्कुल ठीक है। नशीली दवाओं के दुरुपयोग और अवैध तस्करी के खिलाफ अंतर्राष्ट्रीय दिवस 26 जून 2020 को मनाया गया, ये भी एकदम ठीक है। इस दिवस की जो थीम है वो आपकी better knowledge for better care है। हेल्थ नहीं आएगा फ्रेंड्स इस थीम में, खाली better knowledge for better care है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, सिर्फ एक। क्वेश्चन नंबर 123, सूक्ष्म लघु एवं मध्यम उद्योग दिवस कब मनाया जाता है आपका? वो मनाया जाता है आपका 27 जून को। और जो आपका विश्व मरुस्थलीकरण एवं सूखा रोकथाम दिवस है वो आपका 17 जून को मनाया जाता है। करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा आपका यहाँ पे सी। क्वेश्चन नंबर 124, यहाँ देखिए, हाल ही में इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट डेवलपमेंट द्वारा जारी विश्व प्रतिस्पर्धा सूचकांक में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? भारत को 43वां स्थान प्राप्त हुआ है। और 8 जून 2020 को उत्तराखंड के राज्यपाल बेबी रानी मौर्य ने किसे उत्तराखंड की नई ग्रीष्मकालीन राजधानी घोषित किया है? वो करा है आपका गैरसैंण को। ठीक है, तो option number D is correct. Friends question number 125 देखेंगे, हाल ही में कैरेट इंडिया के नए मुख्य कार्यकारी अधिकारी किसे नियुक्त किया गया है? वो अनीता कोटवानी है। और हाल ही में भारतीय खाद्य सुरक्षा और मानक प्राधिकरण का मुख्य कार्यकारी अधिकारी चुना गया है, वो है आपके अरुण सिंघल। तो option number B is correct.
फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 126 की बात करते हैं। देखिए यहाँ हम इंग्लिश वाला करेंगे क्योंकि जो आपका सेकंड आपका जो ऑप्शन है ना यहाँ पे 126 में, उसके में कुछ प्रिंटिंग मिस्टेक है, तो यहाँ पे ये इग्नोर कर देते हैं हिंदी वाला। चलो देखिए आपको इंग्लिश वाला पढ़ाते हैं। Tejas M K one F I R, पहले तो यहाँ पे एफ आई आर गलत है, इस एफ आई आर की जगह ओ एफ ओ सी होना चाहिए। क्या होना चाहिए? Tejas M K one F O C विमान को नवंबर 18, आ, क्या क्या aircraft has recently been included in the number 18 squadron, ठीक है, उसको फ्लाइंग बुलेट बोला जाता है at Indian air force station Sulur. तो ये आपका बाकी सारा सही है, but M K one F O C होगा एफ आई आर की जगह, ठीक है। तो फर्स्ट हमारा गलत हो गया। लैंडिंग क्राफ्ट यूटिलिटी शिप जो आपका I N, L C U L fifty seven है, has recently been commissioned into Indian Navy in Hyderabad. इसको हैदराबाद में कमीशन नहीं किया है, इसको कमीशन किया है आपका पोर्ट ब्लेयर में। तो सेकंड और फर्स्ट दोनों गलत हो गए, इस वजह से आपका आंसर हो जाता है D, none of these. Question number 127 है, आईआईटी मद्रास के किस प्रोफेसर को निक्केई एशिया पुरस्कार 2020 विज्ञान और प्रौद्योगिकी श्रेणी में दिया गया है? यह है आपके थलप्पिल प्रदीप। मणिपुर के किस डॉक्टर को जापान के प्रतिष्ठित पुरस्कार ऑर्डर ऑफ राइजिंग सन से सम्मानित किया गया है? वो है आपके थंगजाम धबाली सिंह। तो आपका करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा option number C. Question number 128 है, legends of Suheldev the king who saved India, ये लिखी है आपके अमीश त्रिपाठी ने। उसके बाद hope on my adventures on boats trains and palace trains and planes, ये पुस्तक किसने लिखी है? ये लिखी है आपकी रस्किन बॉन्ड ने। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका ए। चलिए फ्रेंड्स क्वेश्चन नंबर 129 देखते हैं। 20 मई 2020 को मनाया गया विश्व मधुमक्खी दिवस की थीम क्या थी? उसकी थीम थी आपकी बी एंगेज्ड। उसके बाद 22 मई 2020 को मनाए गए अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस की थीम क्या थी आपकी? उसकी थी आपकी our solutions are in nature. क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी आपका करेक्ट हो जाएगा। थीम क्या है? बी एंगेज तथा our, our solutions are in nature. विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी वैश्विक ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2020 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? भारत को हुआ है चौहत्तरवां स्थान प्राप्त। उसके बाद इस सूचकांक में कौन से देश दूसरे स्थान पर रहा है? वो रहा है आपका Switzerland. Option number B is correct. Question number 131, यहां देखिए कोविड 19 के कारण एक आभासी जी ट्वेंटी डिजिटल अर्थव्यवस्था मंत्रियों की बैठक में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया है? ये आपका किया है रविशंकर प्रसाद ने। ये आपके मिनिस्टर हैं ना रविशंकर प्रसाद, उन्होंने किया है। उसके बाद किस राज्य की पुलिस द्वारा हाल ही में पैदल चलने वाले प्रवासी मजदूरों की मदद के लिए चरण पादुका अभियान की शुरुआत की है? वो आपके मध्य प्रदेश ने किया, तो करेक्ट ऑप्शन हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर सी। 132वां क्वेश्चन देखते हैं आपका। 132वें क्वेश्चन में हिमाचल प्रदेश सरकार ने हाल ही में बाहरी राज्यों से आने वाले लोगों के लिए परिजनों को शिक्षित एवं जागरूक करने और सामाजिक दूरी सुनिश्चित करने के लिए उद्देश्य से कौन सा कार्यक्रम शुरू किया है? इस कार्यक्रम का नाम है निगाह। और आयुष कवच ऐप का अनावरण किस राज्य द्वारा, राज्य सरकार द्वारा किया गया है? वो क्या है आपका उत्तर प्रदेश ने। Option number A is correct.
फ्रेंड्स, अगर हम क्वेश्चन नंबर 133 की बात करते हैं तो यहाँ देखिए, संयुक्त राष्ट्र ने में हाल ही में भारत के नए प्रतिनिधि के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? यह है आपके टी एस तिरुमूर्ति। और हाल ही में निम्न में से किन परीक्षाओं के उम्मीदवारों को मॉक टेस्ट लेने में सक्षम बनाने के लिए artificial intelligence mobile app national test Abhyas launch किया गया है? ये टेस्ट है आपके JEE joint entrance exam and NEET के। तो आंसर हो जाएगा इसका करेक्ट सी। क्वेश्चन नंबर 134 तो आपके सामने है। हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा कोविड 19 महामारी को खत्म करने के लिए घर घर निगरानी मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च किया है? ये किया है आपका पंजाब ने। उसके बाद किस राज्य सरकार ने हाल ही में पुलिसकर्मियों से संबंधित आत्महत्या और भातृघात की घटनाओं को कम करने के लिए संपदन अभियान शुरू किया है? ये संपदन अभियान शुरू किया है आपका छत्तीसगढ़ ने। आंसर हो जाएगा करेक्ट डी। क्वेश्चन नंबर 135, ये देखिए, हाल ही में विश्व धरोहर दिवस तथा विश्व टीकाकरण सप्ताह कब मनाया गया है और विश्व धरोहर दिवस की थीम क्या थी? ये आपका मनाया गया 18 अप्रैल एवं 24 अप्रैल से 30 अप्रैल तक फ्रेंड्स। तथा जो आपकी थीम थी विश्व धरोहर दिवस की, shared culture, shared heritage and shared responsibility थी। करेक्ट आंसर आपका बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 136, एक वर्चुअल समारोह में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के हॉल ऑफ फेम में निम्नलिखित में से किसे शामिल नहीं किया गया है? फ्रेंड्स, ये कपिल देव को शामिल नहीं किया गया है। हाल ही में किस मंत्री ने ट्राई फूड परियोजना लॉन्च की है? वो आपका अर्जुन मुंडा ने लॉन्च किया और इसका आंसर हो जाएगा करेक्ट डी। क्वेश्चन नंबर 137, हाल ही में डॉक्टर हर्षवर्धन ने कोविड 19 से संबंधित एक गेम लॉन्च किया है। इस गेम का नाम क्या है? इस गेम का नाम है द कोरोना फाइटर्स। हाल ही में किसे एसबीआई का नया प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है? अश्वनी भाटिया को एसबीआई का नया प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया है। करेक्ट आंसर हो जाएगा इसका option number A. Question number 138 की बात करें हम तो यहाँ पे स्पोर्ट्स आईवियर ब्रांड ऑकले ने किस भारतीय क्रिकेटर को दो साल के लिए अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है? ये क्या है आपका रोहित शर्मा को। हाल ही में ब्रिटिश खिलाड़ी एंजेला बक्सटन का निधन हो गया, ये किस खेल से संबंधित थी? ये आपकी टेनिस से संबंधित थी। तो इसका करेक्ट आंसर है सी। क्वेश्चन नंबर 139 आपके सामने है। ये कहता है कि हाल ही में कोटक महिंद्रा जनरल इंश्योरेंस ने किस कंपनी के साथ गोल्ड लोन के बदले एक लाख तक के कोविड 19 बीमा कवर की पेशकश की है? यह है आपकी मुथूट फाइनेंस कंपनी। और आरबीआई के किस पूर्व डेप्यूटी गवर्नर को India Bulls housing finance IBH का नॉन एग्जीक्यूटिव चेयरमैन नियुक्त किया गया है? वो है आपके सुभाष शिवरत्न मुंद्रा। आंसर हो जाएगा करेक्ट बी। हाल ही में किस मंत्री ने अपनी पुस्तक the Indian India way strategies for an uncertain world का विमोचन किया है? ये क्या है आपका जयशंकर प्रसाद ने। और किस वाइस एडमिरल ने भारतीय नौसेना अकादमी के कमांडेंट का पदभार ग्रहण किया है? उनका नाम है एम ए हम्पी होली। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी। क्वेश्चन नंबर 144 आपके सामने है फ्रेंड्स। यहां कहा गया है कि भारतीय मूल की किस महिला को कोविड 19 महामारी के आ, महामारी के दौरान आगे रखकर सेवा देने के लिए सिंगापुर में राष्ट्रपति सम्मान से सम्मानित किया गया है। उनका नाम है आपका कला नारायण सामी। उसके बाद 27 जुलाई 2020 को केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल ने अपना कौन सा स्थापना दिवस मनाया है? यह है आपका बयासीवां। देखिए जो इंग्लिश में देख रहे हैं उनके लिए ऑप्शन ए सही होगा और हिंदी वालों के लिए ऑप्शन सी सही होगा। थोड़ा सा प्रिंटिंग एरर है बस। क्वेश्चन नंबर 142 आपके सामने है। यहाँ देखिए which state government has recently launched Rozgar Bazaar portal. ये आपका क्या है? दिल्ली ने। Who has been appointed as managing director of chief and chief executive officer by the Tata AIA life limited? Naveen Tahiliani को इन्होंने आपका क्या बनाया है? चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर बनाया है। Correct answer is C. Question number 143 कहते हैं कि सूरज कदे मरदा नहीं, ये वाली पुस्तक को किस लेखक द्वारा लिखा गया है? इसके लेखक है आपके बलदेव सिंह सदा सदक नामा। हाल ही में किस राज्य सरकार द्वारा गोधन न्याय योजना शुरू की है? ये आपका छत्तीसगढ़ है और इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। क्वेश्चन नंबर 144, किस भारतीय वैज्ञानिक को Mark Young Merck Young scientist award से सम्मानित किया गया है? वो है आपके शाक्य सिंह। उसके बाद किस आईआईटी ने शोधकर्ताओं द्वारा समुद्री जल से स्वच्छ हाइड्रोजन ईंधन बनाने के लिए एक उपकरण विकसित किया है? ये आईआईटी मद्रास ने किया है। तो यहां पे करेक्ट आंसर हो जाएगा आपका option number C. Question number 147, सतत विकास लक्ष्य सूचकांक 2019-2020 में भारत का स्थान क्या है? भारत का स्थान रहा है इसमें सत्तावनवां। राष्ट्रीय राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव का आयोजन किस राज्य में किया गया है? इसको आयोजन किया गया है छत्तीसगढ़ में। Correct option is B. 146 question है आपके लिए, What was the theme of the World Cancer Day celebrated on 4th February 2020? इसका सही होगा I am and I will theme थी आपकी। Who has been honoured with the Ayurveda Ratna award in a ceremony held in European Parliament? Doctor Pratap Chauhan को अवार्ड मिला है, ऑनर किया गया है। इसका करेक्ट आंसर है सी ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 147, किस राज्य सरकार ने बिजली विभाग के लिए प्रदर्शन विनियम अधिनियम 2019 लागू किया है? यह आपका लागू किया है उत्तर प्रदेश ने। और हाल ही में दुनिया के सबसे बड़े ध्यान केंद्र का उद्घाटन कहां किया गया है? यह आपका हुआ है तेलंगाना में। करेक्ट आंसर 147 का हो जाएगा option number A. Question number 148 की तरफ चलते हैं। शरद बोबड़े द्वारा विशेष रूप से विकलांग व्यक्तियों को कृत्रिम अंगों के वितरण के लिए सात दिवसीय शिविर का उद्घाटन किस शहर में किया गया है? यह किया था आपका लखनऊ में। और उसके बाद हाल ही में कौन 150 रणजी ट्रॉफी मैच खेलने वाले पहले भारतीय क्रिकेटर बन गए हैं? उनका नाम है आपका Wasim Jaffer. Correct option is D. Question number 149, हाल ही में पूरे भारत में सीआरपीएफ शौर्य दिवस कब मनाया गया है? यह आपका 9 अप्रैल को मनाया गया है। गार्टनर 2019 डिजिटल वर्कप्लेस सर्वे के अनुसार दुनिया का सबसे डिजिटली निपुण देश कौन है? उसका आंसर है आपका भारत। इसका आंसर हो जाएगा आपका करेक्ट ऑप्शन बी।
वन फिफ्टी क्वेश्चन यहाँ पे आपके लिए लास्ट क्वेश्चन इस टेस्ट का, राष्ट्रीय नौवहन बोर्ड के प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ये आपका मालिनी शंकर को नियुक्त किया है। 25 अप्रैल 2020 को किसे देश का मुख्य सतर्कता आयुक्त यानी कि चीफ विजिलेंस कमिश्नर नियुक्त किया गया है? उनका नाम है आपका Sanjay Kothari. Correct option is C. Friends यहाँ आपके 150 क्वेश्चंस आपके कंप्लीट होते हैं, टेस्ट 14 आपका कंप्लीट होता है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट टेस्ट में, तब तक के लिए पढ़ते रहिए, अच्छे से प्रिपरेशन करते रहिए एग्जाम के लिए। तब तक के लिए tata, bye bye, take care.